हेलो दोस्तों, let's crack it की मैगजीन एनालिसिस सीरीज़ में आप लोगों का स्वागत है। और Yojana Magazine September 2022 की आप लोगों के सामने स्पेशल इशू के नाम पर तीस रुपये की मैगजीन मार्केट में कहीं पर भी मिल जाएगी बहुत ज़्यादा आसानी से। लेकिन अगर आपको इसकी PDF चाहिए, आपके आसपास नहीं मिलती है, तो उसकी PDF जो है वो Telegram चैनल पर मिल जाएगी। इंग्लिश में भी है, हिंदी में भी है। हिंदी की थोड़े दिन बाद उपलब्ध हो सकती है या फिर हाथों हाथ अपलोड हो जाएगी। ओके, तो अब इस मैगजीन के अंदर अगर आप देखें तो स्पेशल फोकस जो है वो Jammu and Kashmir and Ladakh region पर किया गया है। जम्मू एंड कश्मीर इंडिया की इंटीग्रल सिक्योरिटी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वो यहाँ पर हो जाता है। ओके, वेरियस क्वेश्चंस यहाँ से निकलते हैं और 2019 के बाद से जब तक जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस किए गए हैं उसके बाद से तो ज़्यादातर। ओके, तो देखेंगे कि आखिर कौन कौन से आर्टिकल इंपॉर्टेंट है और पूरी magazine specially Jammu and Kashmir के जो सिविल सर्विसेज के बंदे हैं, स्टेट सिविल सर्विसेज के, उनके लिए तो पूरी की पूरी मैगजीन इंपॉर्टेंट है। इवन इसमें एक सड़क भी दी गई है जो बनी है, उसको भी आपको याद रखना है। ओके, तो सब कुछ याद रखना है जम्मू एंड कश्मीर के छात्रों को। लेकिन हम तो यहाँ पर UPSC की नज़र से जो है वो इस मैगजीन को पढ़ने वाले हैं, तो कुछ चीज़ें इग्नोर करने वाली भी हैं, उनको भी यहाँ पर देखते हुए चलेंगे। खैर आगे चलते हैं और चलते चलते आपका पहला जो पेज आ जाता है that is called editorial. और एडिटोरियल में लिखा हुआ है द लैंड ऑफ कन्फ्लुएंस। आपको क्या नहीं मिलेगा जम्मू एंड कश्मीर में उसकी मुझे बात बताइए। ओके, सब कुछ है जम्मू एंड कश्मीर में, संगीत से लेकर के अलग अलग तरीके की लैंग्वेजेस, सब कुछ आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। खैर बात करते हैं और देखते हैं कि क्या क्या चीज़ें इस पर्टिकुलर एडिटोरियल में यहाँ पर दी गई हैं। पाँच अगस्त 2019 ये एक लैंडमार्क डेट है और इस दिन मिस्टर जो होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया हैं उन्होंने दो बिल्स पार्लियामेंट के अंदर डाले थे, दो रेजोल्यूशंस भी डाले थे। और उसके बाद जो जम्मू एंड कश्मीर है उस उसके उसके रिगार्डिंग इस चीज़ को यहाँ पर डाला गया था और इससे जो डेमोक्रेसी है उसको स्ट्रेंथन देखने के लिए मिला और एक इंडिया जो है वो इंडिया का ट्रू पार्ट यहाँ पर बन गया लेटर एंड स्पिरिट में। और इससे आपकी दो यूनियन टेरिटरीज बनी, वो सब कॉमन चीज़ें हैं। ओके, और उसके बारे में भी आर्टिकल्स में दिया गया, उसको भी डिस्कस कर लेंगे। यूटी दो जो आपकी यूनियन टेरिटरीज यहाँ पर बनाई गई। ओके, तो ये चीज़ें यहाँ पर आपकी उस बात को दर्शाती हैं। और ये एक बड़ा स्टेप था जिससे कि एक लॉन्ग टर्म डेवलपमेंट जो जम्मू एंड कश्मीर में रह गया था वो अब यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। सोशियो इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर एनहेंस होगा और साथ ही साथ जो जम्मू एंड कश्मीर की जो लोकल पॉपुलेशन है उसके लिए इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ भी यहाँ पर हासिल होंगी, not only Jammu and Kashmir but also in Ladakh region. Okay, तो ये चीज़ें आपको मिलेंगी। Though initially in a teething phase it was marked by uncertainty. जब पाँच अगस्त को ये बिल्स पास किए गए तब ऐसा लगा कि कुछ ढंग का नहीं होगा, जम्मू एंड कश्मीर की जो इकोलॉजिकल सेंसिटिव रीजन है वो भी डिस्टर्ब हो सकता है। बट अब देखने के लिए मिलेगा कि ये जो है वो हिस्ट्री को चेंज करने वाला डिसीजन जो है वो यहाँ पर लिया गया था और इससे लोगों को फ़ायदा देखने के लिए मिलेगा। तो गेम चेंजर के रूप में स्टेप यहाँ पर आएगा और इससे जो लोग हैं जम्मू एंड कश्मीर के उनको अपनी खुद की जो आइडेंटिटी है वो सब पूरी दुनिया को दिखाने का मौका मिलेगा, क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर के अलग अलग चैलेंजेस हैं जिसकी वजह से ये चीज़ें वहाँ पर डेवलप नहीं हो पाई इतनी, बट अब जो है वो ये चीज़ें डेवलप होनी शुरू हो जाएंगी। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर मिलेंगी। इसके अलावा जम्मू एंड कश्मीर में आपको टेररिज्म को काउंटर करना है उसके ऊपर स्पेशल आर्टिकल दिया गया है जिससे कि पीस को एस्टेब्लिश यहाँ पर रीजन के अंदर किया जाएगा। इसके अलावा जम्मू एंड कश्मीर के अंदर जो है आप देखोगे कि एक मल्टी प्रोंग्ड अप्रोच को यहाँ पर अपनाया जा रहा है। जैसे कि अगर आप देखो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है उसको ख़त्म करना है, इन्फिल्ट्रेशन के जो अटैम्प्ट यहाँ पर किए जाते हैं टेररिस्ट के द्वारा या फिर आपके और जो लोग हैं उनके द्वारा, तो उसको यहाँ पर आपका कम करना है। इसके अलावा टेररिस्ट जो सिम्पैथाइज़र हैं, जैसे जैसे आपके ओवरग्राउंड वर्कर्स हो सकते हैं, ओवरग्राउंड वर्कर्स के अलावा पार्ट टाइम टेररिस्ट हो सकते हैं, उन सबको जो है वो आपका उनसे भी डील यहाँ पर करनी है। और साथ ही साथ ह्यूमैनिटेरियन मेजर और सॉफ्ट पॉलिसी भी आपको जम्मू एंड कश्मीर के अंदर लेकर के चलनी पड़ेगी, क्योंकि वहाँ का जो यूथ है वो अपॉर्चुनिटी माँगता है और जब तक अपॉर्चुनिटी यानी कि सॉफ्ट तरीके से आप वहाँ पर लोगों को इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ उपलब्ध नहीं कराओगे, ह्यूमैनिटेरियन मेजर्स उपलब्ध नहीं कराओगे, कोई फ़ायदा नहीं होगा, उल्टा हम पर ही जो है वो असर पड़ेगा। इसके अलावा जो एंटी इंडिया प्रोपेगेंडा वहाँ पर चलता है उसको भी प्रोएक्टिवली काउंटर करना है। ये तो सब थोड़ा सा चीज़ें यहाँ पर हो गई। अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि मल्टी प्रोंग्ड अप्रोच यहाँ पर अपनानी है, तो मल्टी प्रोंग्ड अप्रोच जो है वो आपकी टेररिज्म को काउंटर करने में अपनानी है, वही आपकी जो हेल्थ केयर की सुविधाएं हैं वो भी उपलब्ध करानी है, वहीं स्कूलिंग वगैरह भी उपलब्ध यहाँ पर करानी है, वहीं इंफ्रास्ट्रक्चर भी उपलब्ध कराना है। तो आप देखोगे कि हमारे पास पी एम जे अभ्युद वो सॉरी यहाँ पर आपकी आयुष्मान भारत योजना चलती है ऑल इंडिया पर, तो जम्मू एंड कश्मीर पर स्पेशल टारगेट करने के लिए हमने आयुष्मान भारत पी एम जे सेहत के नाम से स्पेशल योजना यहाँ पर चलाई 2020 में, ओके, ताकि स्पेशल फोकस किया जा सके सभी रेसिडेंट्स को हेल्थ इंश्योरेंस, सारे फीचर वही है, 5 लाख का हेल्थ इंश्योरेंस मिलेगा ये वो, ओके, वो सब चीज़ें सेम है, लेकिन बस नाम अलग है ताकि स्पेशल फोकस यहाँ पर जा सके। कोविड नाइन्टीन जब पीक पर था तो इसने काफ़ी ज़्यादा मदद की यहाँ पर और वैक्सीनेशन कवरेज वहाँ पर प्रोवाइड किया गया। इसके अलावा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाया जा रहा है, एम्स बनने जम्मू एंड कश्मीर के अंदर, स्पेशली अवंतीपुरा वगैरह के अंदर में भी बनने शुरू हुए हैं, मेडिकल कॉलेज वगैरह भी बन रहे हैं। हायर लर्निंग के इंस्टीट्यूशंस लाइक I I Ts, AIIMS जो हैं वो एक वर्ल्ड क्लास अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पर लोकल यूथ के लिए क्रिएट करेंगे ताकि वो इसमें एम्प्लॉयमेंट हासिल कर सकें और स्किल उसको भी अपग्रेड यहाँ पर कर सकें। इसके अलावा जम्मू एंड कश्मीर के अंदर ऑल वेदर रोड्स यहाँ पर तैयार की जा रही हैं, रेल हो, रोपवेज हो, टनल्स हैं, ये सब बनाया जा रहा है। तो इससे लोगों के बीच की जो दूरी है वो यहाँ पर कम होंगी और लोग जो हैं वो साथ साथ यहाँ पर आएंगे, आसान हो जाएगा, टूरिज्म का इन्फ्लो देखने के लिए मिलेगा, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पर बढ़ेंगी, नई इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ जो है वो यहाँ पर आएंगी, नया इन्वेस्टमेंट यहाँ पर बढ़ेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ने के साथ साथ बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर आ जाती हैं। तो कॉन्स्टिट्यूशन जो अनसर्टेनिटी यहाँ पर पैदा हुई थी वो अब यहाँ पर नहीं बचेगी। कॉन्स्टिट्यूशन अनसर्टेनिटी की जगह आप देखोगे कि इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा, इंडस्ट्रियल सेक्टर में, हॉर्टिकल्चर में, हैंडीक्राफ्ट में, सभी को डिटेल में आर्टिकल के अंदर में यहाँ पर कवर किया गया है। इसके अलावा अगर हम देखें तो रीज़न जो है वो टूरिज्म की इंडस्ट्री से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत ब्यूटीफुल रीजन है, रिच कल्चर यहाँ पर मौजूद है, ओके।
यहाँ पर आपको हाउस बोट्स मिल जाएंगे, शिखाराज मिल जाएंगे। ओके, ये डल लेक है, बाहू फोर्ट है, ये सब जो फोर्ट्स हैं, लाइक आप देखो कि तावी रिवर पर आपको ये सब चीज़ें मिल जाएंगी। तो काफ़ी कुछ यहाँ पर आपको मिलेगा, लाइक जास्कर और इंडस का कन्फ्लुएंस यहाँ पर मिल जाएगा। तो ये सब मेस्मराइजिंग चीज़ें हैं, ये सब टूरिस्ट अट्रैक्शन यहाँ पर बनते हैं। तो बहुत सारे thoughts, culture, religious belief, regions, people, languages, ये सब चीज़ें आपको मिल जाएंगी। अलग अलग हिस्ट्री है, अलग अलग लिटरेचर है, अलग अलग फिलोसफी है इंडिया की, सब मर्जेंस आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। ओके, तो ये चीज़ें यहाँ पर दिखाती हैं कि तो yojana का जो ये वाला इशू है, this issue of yojana, ये इन्हीं चीज़ों के बारे में यहाँ पर बात करने वाला है। और जो आपको पता है कि कश्मीर की जो फेमस योगिनी है लाल देद, उनकी भी यहाँ पर एक बेसिकली कविता दी गई है, ओके, लाइंस दी गई हैं और ये लाइंस आपकी कश्मीरी में मिल जाएंगी, इनको भी यहाँ पर आप देख सकते हैं। खैर आगे चलते हैं और देखते हैं कि सबसे पहला article, important article that is called national security lead article है, काउंटर टेररिज्म आखिर कैसे कर सकते हैं जम्मू एंड कश्मीर के अंदर, उसका एक सिनेरियो यहाँ पर दिया गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, UPSC के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो इस आर्टिकल को पूरा डिटेल में कवर करेंगे। 5 अगस्त 2022, 3 साल हो गए हैं जब हमने जम्मू एंड कश्मीर को जो स्पेशल स्टेटस था उसको यहाँ पर हटाया गया और हटाने के बाद वहाँ पर union territories of Jammu and Kashmir and Ladakh यहाँ पर क्रिएट कर दी गई। ये कॉन्स्टिट्यूशनल चेंज देखने के लिए मिला और ये एक वाटरशेड मूवमेंट के रूप में उभर करके आया। इसमें जो नए एडमिनिस्ट्रेटिव और सिक्योरिटी अप्रोचेज हैं अब उनको यहाँ पर लेकर के आया जाएगा। आप देखेंगे इसके अंदर कि बहुत सारे इनिशिएटिव जो हैं वो इम्प्लीमेंट किए जा रहे हैं ताकि एडमिनिस्ट्रेशन को बेहतर किया जा सके, सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट किया जा सके, ताकि डेमोक्रेसी को मजबूत किया जा सके और लोगों को एक बेटर फ्यूचर जो है वो उपलब्ध कराया जा सके। ये वाला जो आपको पैसेज मिलेगा, पैसेज शुरू करते हैं पढ़ना तो आपको पता चलेगा, ये थोड़ा सा आपको कम नज़र आ रहा होगा क्योंकि ये मुझे खुद लगाना पड़ा। जो लोग मैगजीन्स प्रोवाइड कराते हैं वो लोग पूरी मैगजीन नहीं दे रहे, तो ये चीज़ मुझे यहाँ से ऐड करनी पड़ी, जिसकी वजह से इसकी क्वालिटी जो है वो फेड हो गई। खैर फेड क्वालिटी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हमें तो आर्टिकल को समझना चाहिए। अगर हम बात करें और जम्मू एंड कश्मीर अब यूनियन टेरिटरी के रूप में है, मोस्ट पिक्चरस रीजन है इंडिया का, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म की है, separatist violence and armed militancy देखने के लिए मिलती है, स्पेशली पिछले 30 सालों में तो ये चीज़ें यहाँ पर बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं। Okay, since the heydays of terrorist violence in the early 1990s, जब ये चीज़ें बढ़नी शुरू हुई तब अगर हम उन दिनों की वहाँ पर बात करें तो मिलिटेंसी जो है हैज़ ट्रांसफॉर्म्ड रेडिकली। तो ये जो मिलिटेंसी है जो पहले लो लेवल पर होती थी उसने बहुत ही तेज़ी से मोमेंटम जो है वो यहाँ पर हासिल कर लिया। पाकिस्तान की अपनी जो इंटर सर्विस इंटेलिजेंस है, एवोल्यूशन हुआ कश्मीर के अंदर सेपरेटिस्ट पॉलिसीज़ का, पान इस्लामिक जो टेररिस्ट ग्रुप्स हैं उनका इन्फ्लुएंस देखने के लिए यहाँ पर मिला कश्मीरी यूथ्स के ऊपर। इसके अलावा सोशल मीडिया का इमरजेंस जिसने कि इन चीज़ों को और ज़्यादा बढ़ावा दिया, उसकी वजह से आप देखोगे कि डायनामिक्स जो हैं वो लगातार चेंज हुए जम्मू एंड कश्मीर के अंदर। कंसिक्वेंटली अगर हम देखें तो जम्मू एंड कश्मीर में मिलिटेंसी जो है वो आपकी consequently the militancy in Jammu and Kashmir today, यानी आज की बात करें, represents a qualitative different challenge to the security establishment जो आपका 1989 में था। तो 1990 के आसपास जो चैलेंजेस यहाँ पर मौजूद थे, आज वो चैलेंजेस यहाँ पर बढ़ गए हैं, क्योंकि हम ही नहीं टेररिस्ट भी एडवांस होते हुए चले जा रहे हैं। ओके, when इसको, when scores of Kashmiri youth cross the line of control to train in Pakistan occupied Jammu and Kashmir and join the ranks of terrorist outfits and organisations. तो ये चीज़ें भी आपको मिल जाएंगी कि नाइनटीन नाइन्टीज़ में पहले क्या होता था कि जो कश्मीरी यूथ्स हैं वो एलओसी को पार करके पाक ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर में यहाँ पर एंटर कर जाते थे, वहाँ से ट्रेनिंग लेते थे और वापस आ जाते थे। लेकिन अब चैलेंजेस यहाँ पर बढ़ गए हैं, अब यूथ जो हैं उनको वहीं पर ही अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो हासिल कराते हैं ताकि उनका रेडिकलाइजेशन ना हो पाए। ओके, तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर मिलेंगी। इसके अलावा कुछ रिसेंट इवेंट्स भी आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, लाइक कहीं कहीं पर आप देखो कि टारगेटेड किलिंग्स होती है रिलीजियस माइनॉरिटीज़ की। ओके, ये सब आपको पता है। इसके अलावा माइग्रेन माइग्रेशन का इशू जो है वो यहाँ पर बना हुआ है। Security force, personnel and civilians दोनों पर खतरा बना रहता है। इसके अलावा जम्मू एंड कश्मीर की जो सिक्योरिटी सिचुएशन है वो लगातार चेंज यहाँ पर होती रहती है, जिससे कि अटेंशन उस तरफ यहाँ पर जाता रहे। तो कुछ चैलेंजेस जो हैं वो आपको यहाँ पर मिलते रहेंगे। These developments वो एक इंप्रेशन देते हैं of a region in the throes of violence and instability, but reality कुछ हो रहा है। इन चीज़ों को पढ़ के लगता है कि जम्मू एंड कश्मीर एक वायलेंस और इनस्टेबिलिटी वाला रीजन है, बट रियलिटी कुछ और है। वो रियलिटी ही हम जो है वो यहाँ पर बात करेंगे। टुडे अगर हम बात करें तो इंडियन सिक्योरिटी जो फोर्सेस हैं उन्होंने एक जम्मू एंड कश्मीर में स्पेशल सिचुएशन यहाँ पर हासिल की है। उन्होंने मिलिटेंट्स पर प्रेशर को बनाए रखा है ताकि उनके जो काइनेटिक ऑपरेशंस हैं वो यहाँ, मतलब अपने काइनेटिक ऑपरेशंस, सिक्योरिटी फोर्सेस ने अपने काइनेटिक ऑपरेशंस के जरिए मिलिटेंट्स पर प्रेशर यहाँ पर बनाया हुआ है ताकि उनको जो इकोसिस्टम मिलता था लोगों को सपोर्ट करने का, वो इकोसिस्टम मिलिटेंट्स को ना मिल पाए। Okay, it has achieved this by targeting the terrorist sympathisers. जो टेररिस्ट को सिंपैथाइज करते थे, अच्छा ठहराते थे, उनको यहाँ पर टारगेट किया जा रहा है। इसके अलावा ह्यूमैनिटेरियन गेस्चर उनको प्रैक्टिस किया जा रहा है, लोगों में मानवता की भावना को यहाँ पर बढ़ाया जा रहा है, स्पेशली कश्मीरी यूथ्स के अंदर में। ओके, ताकि वो इस चीज़ को ज्वाइन ना करें क्योंकि उससे उनको, उनकी फैमिली को, पूरे देश को खतरा यहाँ पर हो जाता है। इसके अलावा आप देखोगे कि जो एंटी इंडिया प्रोपागेंडा है उसको भी एक्टिवली काउंटर कर रहे हैं। ये चीज़ें हमने पहले भी अभी डिस्कस की हैं। ओके, तो ये एक्शन जो हैं वो टेररिस्ट को यहाँ पर रोकने का वर्क करते हैं। Although there are some evolving and emerging challenges जो कि काउंटर टेररिज्म के पर्सपेक्टिव से ज़रूरी हैं और सिक्योरिटी फोर्सेज उनको लगातार टैकल भी कर रही हैं। देखो लिखा हुआ है यहाँ पर current terrorism outlook of the region. Region की थोड़ी सी बात करते हैं कि आखिर किस तरीके की चीज़ें यहाँ पर चल रही हैं। अगर हम बात करें तो कश्मीर वैली के अंदर सिक्योरिटी जो सिचुएशन है वो लगातार इम्प्रूव यहाँ पर हो रही है। क्यों हो रही है? क्योंकि अगर आप देखोगे कि The number stretch to thousands at the peak of militancy in the earlier nineteen nineties. इस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर ये टेबल में बेसिकली बताने की बात हो रही है। पहले इन्फिल्ट्रेशन के अटैम्प्ट जो हैं 2012 और उससे पहले उससे पहले अगर नाइनटीन नाइन्टीज़ में बात करें तो लगभग हज़ार के करीब लोग जो हैं वो बॉर्डर पार करके ट्रेनिंग वगैरह लेते थे, इन्फिल्ट्रेशन के केसेस मिलते थे। ओके, लेकिन अभी 2012 से आप 2022 तक देखो इन केसेस की संख्या हमने लगातार कम की है। तो यही आप कितनी कम की है ये जानने की ज़रूरत नहीं है। ओके, बट ये आपको याद रखना है कि इन चीज़ों को हमने कम करने की कोशिश यहाँ पर की है। Today circumstances have changed, current terrorist strength in Kashmir वो सिर्फ और सिर्फ 163 यहाँ पर निकल करके आती है। आप देख सकते हो कि नॉर्थ कश्मीर में पाकिस्तानी टेररिस्ट कितने हैं, 60, और साउथ कश्मीर में कितने हैं, 18। लोकल टेररिस्ट कितने हैं, 17 नॉर्थ कश्मीर में, और साउथ कश्मीर में जो है वो 68। टोटल अब तक 163 टेररिस्ट जो हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं, पहले करीब थाउजेंड्स के करीब यहाँ पर मौजूद हुआ करते थे। तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। और ये टेररिस्ट जो हैं वो प्राइमरली तीन जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन हैं उनसे यहाँ पर बिलोंग करते हैं। एक है आपकी लश्कर तैयबा एल ई टी, एक है आपकी Jaish e Mohammed that is called J E M, और एक है आपका हिजबुल मुजाहिदीन जिसको कहते हैं एच एम। ओके, तो ये आपको यहाँ पर मिल जाएगी कि तीन ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पर हैं। इसके अलावा कुछ लोकल एफिलिएट्स भी हैं जो कि पान इस्लामिक ग्रुप से जुड़े हुए हैं, जैसे अलकायदा का अंसर गज़बत उल हिंद है, ओके, जो कि गजवा जो है वो यहाँ पर करना चाहते हैं, बेसिकली ये सब चीज़ें हैं। ओके, इसके अलावा Islamic State Jammu and Kashmir के नाम से कुछ पान इस्लामिक ग्रुप्स भी यहाँ पर बने हुए हैं जो इन आइडियोलॉजीज़ को फैलाने का काम करते हैं। तो ये जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं ये आपको याद रखनी है। तो ये चीज़ें हैं। सिक्योरिटी फोर्सेज जो हैं उन्होंने ये नोट किया कि जैसे पहले यहाँ पर होता था, Pakistani terrorist have been reduced to guiding and motivated the local terrorist. अब जो है वो ये जो मोटिवेटिंग है, गाइडिंग है, ये सब चीज़ें, रेडिकलाइजेशन बेसिकली वो चीज़ें यहाँ पर जो है वो धीरे धीरे ख़त्म होनी शुरू हो गई हैं और ये चीज़ें आपको यहाँ पर याद रखनी है। साउथ कश्मीर की बात बताई मैंने आपको, 86 के करीब टेररिस्ट मौजूद हैं, जिसमें से मैक्सिमम जो हैं वो आपको लोकल टेररिस्ट के रूप में यहाँ पर मिल जाएंगे, क्योंकि वहाँ पर पाकिस्तान टेररिस्ट की संख्या जो है वो नॉर्दर्न कश्मीर में आप देखोगे कि संख्या जो है वो यहाँ पर कम हो जाती है। तो ये चीज़ें थोड़ी सी आप यहाँ पर ध्यान में रखेंगे कि किस किस तरीके से सिचुएशन चलती है, और ये, ये इतना आपको यहाँ पर याद रखना है। इसके अलावा बात करते हैं किस तरीके से हम टैकल कर सकते हैं क्रॉस बॉर्डर मिलिटेंस मिलिटेंट इन्फिल्ट्रेशन को। वैसे मैंने आपको इसके बारे में बता दिया, पर फिर भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ इसके बारे में। पाकिस्तान बेस्ड टेररिस्ट ग्रुप्स जो हैं वो माउंटेन्स का यूज़ करते हैं। माउंटेन्स जो होते हैं उसमें पकड़ना मुश्किल हो जाता है नॉर्थ कश्मीर के अंदर, स्पेशली कश्मीर वैली में घुसने के लिए, तो माउंटेन टेरेंस का यूज़ यहाँ पर करते हैं। पाकिस्तानी सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट उन्हें सपोर्ट करते हैं, पाकिस्तान उनको सपोर्ट करता है। कैसे सपोर्ट करता है? वो उनको आर्मी व्हीकल्स में छोड़ने के लिए आते हैं बॉर्डर तक, वो आपका जो है वो उनको रूट्स बताते हैं कि इस, इस जगह से जा सकते हो, वो कवर फायरिंग करते हैं जब अगर अंदर घुसना हो उस तरीके से। ओके, वो जो है वो कम्युनिकेशन इक्विपमेंट्स प्रोवाइड करते हैं। तो पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट है वो भी एक्टिवली इनको सपोर्ट यहाँ पर करते हैं। मिलिटेंट्स जो हैं वो पीर पंजाल रेंज के जरिए भी आपका एंटर यहाँ पर करते हैं। जम्मू, सांबा, कठुआ इन सब प्लेन से होते हुए यहाँ पर जो है वो आपकी टनल्स देखने के लिए मिल जाएंगी। जैसे 2012 में 400 मीटर की टनल डिस्कवर की गई थी, उसके जरिए यहाँ पर एंटर कर रहे हैं। तो इनको सबको ख़त्म करने के लिए हमने जो है वो सिक्योरिटी फोर्सेज अपनी तैनात की हैं। सिक्योरिटी फोर्सेज पिछले कई सालों से जो है वो काउंटर इन्फिल्ट्रेशन ग्रिड्स के रूप में यहाँ पर वर्क करती हैं और ये हमने थ्री टायर सिस्टम जो है वो यहाँ पर बनाया है। किसी भी तरीके की घुसपैठ अब बर्दाश्त नहीं की जाएगी, इसके लिए थ्री टायर स्ट्रक्चर जो है वो हमने तैयार किया है। सबसे पहले आपका ये देखो, इस तरीके से आप इसको याद रखोगे, ये सबसे पहली लाइन पर आपकी खड़ी हुई है इंडियन आर्मी, और इंडियन आर्मी जो है वो फर्स्ट टायर यहाँ पर क्रिएट करती है। दूसरे नंबर पर आ जाती है हमारी paramilitary forces like CRPF. Okay, तो पहले पर तो आपकी इंडियन आर्मी आ गई, दूसरे पर आपकी आ गई सीआरपीएफ, और तीसरे नंबर पर अगर कोई इन्फिल्ट्रेटर इनसे बच गया, वैसे तो मुश्किल है बट अगर फिर भी बच गया तो जम्मू एंड कश्मीर पुलिस जो है वो तीसरे नंबर पर यहाँ पर खड़ी हुई है। और इस तरीके से हम जो है वो अपनी जो बेसिकली इन काउंटर करने के लिए इन्फिल्ट्रेशन को इस तरीके की तकनीक जो है वो हम यहाँ पर अपनाते हैं। इसके अलावा सिक्योरिटी फोर्सेज ने एक एंटी इन्फिल्ट्रेशन ऑब्स्टेकल सिस्टम भी यहाँ पर बनाया हुआ है, जिसमें हम fences, drones, night equipments, okay, night vision वगैरह या फिर थर्मल इमेजिंग डिवाइस, इन सब का यूज़ करके जो है वो मॉनिटरिंग करते हैं। तो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल भी यहाँ पर किया जा रहा है। अब ये टेबल टू के अंदर दिखाया गया है कि कितने इन्फिल्ट्रेशन के अटैम्प्ट यहाँ पर हुए हैं और कितने जो हैं वो सक्सेसफुल हुए हैं। मतलब ये दिखाया गया है कि अगर 222 लोग 2012 में इंडिया के अंदर घुसने की कोशिश कर रहे थे, घुसपैठ करने की कोशिश कर रहे थे, तो उसमें से सिर्फ 121 घुस पाए। ओके, याद रखना ये घुस पाए हैं। ऐसे ही 2022 में अभी तक जून तक अगर हम देखें तो पाँच लोगों ने घुसने की कोशिश की, जिसमें से कि सिर्फ और सिर्फ तीन ही घुस पाए हैं। ओके, तो ये जो है वो आपको इस तरीके का डाटा मिलेगा और याद रखने की जरूरत नहीं, बट आप एक चीज़ को कॉमन समझ सकते हो कि इन्फिल्ट्रेशन के अटैम्प्ट भी लगातार जो है वो यहाँ पर कम हो रहे हैं, यानी कि टेररिस्ट में खौफ जो है वो बना हुआ है। ओके, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी। इसके अलावा बात करें तो टेररिस्ट ग्रुप्स और उनका जो इकोसिस्टम है उसको भी क्रैकडाउन करने के लिए काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन जो है वो चलाए जा रहे हैं, जिससे कि जो मिलिटेंसी है या टेररिस्ट ग्रुप्स हैं उनके ऊपर प्रेशर जो है वो यहाँ पर क्रिएट किया जा सके। इसके इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा कि बहुत सारे जो टॉप मिलिटेंटी लीडरशिप हैं या फिर उनके जो प्लान्स हैं उनको सक्सेसफुली एलिमिनेट भी किया गया है अपने काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशंस के जरिए। जैसे कि फरवरी 2019 में सुसाइड अटैक हुआ था सीआरपीएफ के कन्वॉय पर, जो कि पुलवामा डिस्ट्रिक्ट में हुआ था। ओके, तो अ, अ, ये चीज़ें आपको यहाँ पर मिलेगी। Militants have been reduced to carrying out an intermittent campaign of target killing against the soft target. तो ये कुछ चीज़ें हैं जिसकी मदद से जो है वो हम काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशंस लेकर के आ रहे हैं। और ये रैंडम वायलेंस के केसेस यहाँ पर दिखाने के देखने के लिए मिल जाते हैं कश्मीर के अंदर।
This random violence denotes their desperation and an attempt to stay relevant in Kashmir's changing security scenario. अब, अब बात यह है कि टेररिस्ट ग्रुप्स जो हैं उनको अगर जैसे, जैसे सी एफ पी एफ की, अ, सी आर पी एफ पर हमने ये पुलवामा डिस्ट्रिक्ट पर अटैक हुआ तो हमने काउंटर ऑपरेशंस यहाँ पर लिए, उसके बाद जो है वो टेररिस्ट जो है वो गुस्से में तो आएंगे और गुस्से में आकर के वो निर्दोष लोगों को मारते हैं। टारगेटेड किलिंग्स जो हैं वो यहाँ पर देखने के लिए मिलती हैं। सॉफ्ट टारगेट्स को यहाँ पर जो है वो, अ, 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 वो आप देखोगे कि उनकी टारगेटेड किलिंग देखने के लिए मिलती है। तो आर्मी ऑफिशियल्स जो हैं वो इस चीज़ को भी पॉइंट आउट करते हैं और इस चीज़ पर स्पेशल फोकस करते हैं कि किसी भी तरीके से पाकिस्तान और उसका जो ये, अ, अ, सपोर्टेड, अ, टेररिस्ट ग्रुप्स हैं उनको इस तरीके से यहाँ पर रोका जाए। ओके, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। This collaboration is unequally on the Pakistan I S I's advice. तो ये सब बिना पाकिस्तान के नहीं हो सकता, ये बात आपको पता है। इसके अलावा दूसरी चीज़ आ जाती है that is called overground workers, overground workers and terrorist sympathisers. Okay, तो ये जो है बेसिकली जमात इस्लामी जो कैडर्स हैं उसके यहाँ पर हो जाते हैं और इनका लिंक जो है वो हिजबुल मुजाहिदीन से भी देखने के लिए मिलता है। इसकी अगर हम बात करें तो आपको पता होना चाहिए what is overground workers. Overground workers basically कुछ भी नहीं है, अगर किसी ने भी टेररिस्ट को भी पानी पिला दिया है तो उसको भी ओवरग्राउंड वर्कर यहाँ पर कहा जाता है, क्योंकि उसने टेररिस्ट को सपोर्ट किया है। ओके, हाँ, जानते हुए, ओके, ना जानते हुए तो फिर आपने वो, वो कोई चीज़ नहीं होती। ओके, तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि ओवरग्राउंड वर्कर के नेटवर्क को भी हमें यहाँ पर तबाह करना है, तो उसको भी क्रैक डाउन करना है। और फरवरी 2019 में union, uh, ministry of home affairs ने बैन कर दिया जे ई आई को, that is called Jamaat Islami को। इसके अंदर से आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा इनको जो है वो अनलॉफुल एसोसिएशन के रूप में डिक्लेयर यहाँ पर कर दिया गया। ओके, इसके एम्प्लॉयज़ को यहाँ पर ख़त्म कर दिया गया और सेशनिस्ट और मिलिटेंसी एक्टिविटीज़ के चलते ये सब इनकी जो ऑर्गेनाइजेशन है वो ख़त्म कर दी गई। तो ये ऑर्गेनाइजेशंस आप देखो कि आगे बढ़ कर के वर्क करती रहती हैं। ओके, आगे बढ़ कर के वर्क करती रहती है, लेकिन ऐसा दिखाती हैं कि हम टेररिस्ट नहीं हैं, लेकिन सपोर्टर्स होते हैं। तो इस ऑर्गेनाइजेशन को बंद कर दिया गया अनलॉफुल एसोसिएशन के नाम पर। इसके अलावा सिक्योरिटी फोर्सेज जो हैं वो टारगेट कर रही हैं ओवरग्राउंड वर्कर को भी, जो कि मल्टीपल सर्विसेज टेररिस्ट को प्रोवाइड कराते हैं, उनके मोबाइल फ़ोन रिचार्ज करते हैं, उन्हें शेल्टर देते हैं, इंफॉर्मेशन देते हैं, ओके, सिक्योरिटी फोर्सेज के मूवमेंट की। तो इन चीज़ों को भी यहाँ पर बंद किया गया। लगभग 900 से ज़्यादा जो ओवरग्राउंड वर्कर्स थे उनको यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर की पुलिस ने अरेस्ट भी किया है यूएपीए और पब्लिक सेफ्टी एक्ट के अंदर में। तो ये होते हैं ओवरग्राउंड वर्कर, आप समझ गए होंगे कौन होते हैं, ये इनका वर्क होता है और ये चीज़ें मिल जाएंगी। कितनों को कवर किया गया वो यहाँ इस टेबल में दिया गया, पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो अब, अब यहाँ पर हमने टेररिस्ट की बात तो कर ली, अब बात करते हैं कि उनको पैसा यानी कि टेररिस्ट फाइनेंस उसको कैसे काउंटर यहाँ पर करना है। तो उसके लिए हमारे पास है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, और ये टेरर फाइनेंसिंग के जितने भी केसेस हैं उनके इन्वेस्टिगेशन के लिए बहुत सारे मिशंस जो हैं वो लॉन्च करती रहती है। इसके अलावा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने टेररिस्ट मॉनिटरिंग ग्रुप भी चलाया हुआ है, जिसके अंदर सिक्योरिटी, फाइनेंस और सेंट्रल गवर्नमेंट की और ऑर्गेनाइजेशंस के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं वो यहाँ पर भाग लेते हैं और जो टेररिस्ट फाइनेंसिंग के केसेस हैं उनको क्लोजली मॉनिटर यहाँ पर करते हैं। ओके, इसके अलावा ये भी पता चला है कि पाकिस्तान की जो आईएसआई है और पाकिस्तान ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर के अंदर जो मास्टरमाइंड्स बैठे हुए हैं, टेररिस्ट मास्टरमाइंड्स, और साथ ही साथ उनके जो एसोसिएट हैं कश्मीर के अंदर, वो सब सेपरेटिस्ट सेंटिमेंट और मिलिट्री वायोलेंस के लिए पैसा जो है वो यहाँ पर उपलब्ध कराते हैं। इनके बीच में नेक्सस जो है वो यहाँ पर बना रहता है। ये आप देखोगे कि इसको जो है वो धीरे धीरे ख़त्म किया गया है और अब जो कश्मीर के अंदर स्टोन पेल्टिंग के इंसिडेंट हैं, जो आपके स्टोन्स फेंके जाते हैं ना अपनी आर्मी के ऊपर, वो केसेस जो हैं वो लगातार रिड्यूस यहाँ पर किए गए हैं, which had once being a striking feature of the unrest in Kashmir valley. ये पहले भारी मात्रा में होता था स्टोन पेल्टिंग के जो इंसिडेंट हैं, लेकिन अब इनको बहुत ही ज़्यादा कम यहाँ पर कर दिया गया है। Pakistan had regularly showcased these stone pelting incident as an expression of anti Indian pro freedom sentiment of Kashmiri. पहले पाकिस्तान कश्मीरी से इंडियन आर्मी के ऊपर पत्थर फेंकवाता था और पत्थर फेंकना फेंकवाने के बाद उनको एंटी इंडिया और प्रो फ्रीडम सेंटिमेंट्स के लिए भड़काता था, लेकिन अब इन चीज़ों को यहाँ पर पूरी तरीके से रोका जा चुका है। ओके, और अब आपको केसेस भी यहाँ पर नहीं दिखता। तो ये आपको मिलेगा कि ये एक आपको पता चला कि ये तो चलो कुछ हार्ड मेजर्स अपनाने पड़े इंडियन फोर्सेस को ताकि काउंटर टेररिज्म रेस्पॉन्स यहाँ पर लिया जा सके। उसके अलावा बहुत सारे सॉफ्ट मेजर्स जो हैं वो भी यहाँ पर लेकर के आए जा रहे हैं, जिससे कि लोकल्स जो हैं उनको काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएशन भी यहाँ पर मिल रहा है। जैसे कि हम जो है वो कोशिश करते हैं कि मैक्सिमम रेस्ट्रेंट जो है उसको एक्सरसाइज किया जाए, पहले कोई हार्ड मेजर ना लिया जाए, ओके, बातों से ही काम यहाँ पर हो जाए, पैलेट गन्स का इस्तेमाल ना किया जाए सिक्योरिटी फोर्सेस के द्वारा, या फिर कोलेट्रल डैमेज जो है उसको कम से कम यहाँ पर किया जा सके during the counter insurgency operations, okay, या फिर प्रोटेस्ट डेमोन्स्ट्रेशन, उसके दौरान यूथ को ज़्यादा परेशानी ना हो। जो लोग पत्थर फेंक रहे हैं, जो लोग टेररिस्ट और जो एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हैं, सिर्फ उन्हीं को टारगेट किया जाए, आम लोगों पर खतरा यहाँ पर ना हो। जैसे अगर हम बात करें since August 2019 there have been no civilian casualties, तो काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशंस में कोई भी सिविलियन कैजुअलिटी देखने के लिए नहीं मिली है अगस्त 2019 से। इसके अलावा अगर हम देखें तो टॉप सिक्योरिटी के जो ऑफिशियल्स हैं वो ऐसे जो एक्टिव मिलिटेंट्स हैं उनके घर में जाकर के उनके माँ बाप को समझाते हैं कि आप अपने बच्चों को कहिए कि वो सरेंडर करें या फिर एक अच्छे पाथ पर चलें, हम उनको जो है वो मारना नहीं चाहते या फिर उनके ऊपर जो गन्स वगैरह का इस्तेमाल नहीं करना चाहते। तो ये सॉफ्ट मेजर्स जो है वो आपको यहाँ पर दिखेंगे। अगर बच्चा सुधर जाता है तो इससे अच्छी बात कुछ भी नहीं हो सकती। ओके, तो सितंबर 2021 से सीनियर आर्मी और पुलिस ऑफिसर्स उन्होंने लगभग 80 फैमिलीज से बात यहाँ पर की है एक्टिव मिलिटेंट्स की कि भाई जो है वो अपने बच्चों को जो है वो वायलेंस के पाथ से जो है वो अलग करें, वो उनको मोटिवेट करते हैं या फिर कोई और मेजर्स लेकर के उनको इस तरीके से समझाने की कोशिश यहाँ पर करते हैं। इससे आईएसआई जो है वो चुप हो जाता है, आईएसआई के मुंह पर एक थप्पड़ पड़ता है, टेररिस्ट मास्टरमाइंड्स जो हैं उनका प्रोपेगेंडा पूरी तरीके से ख़त्म यहाँ पर हो जाता है। इससे एक डायरेक्ट इम्पैक्ट यहाँ पर पड़ता है हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज, उनकी ह्यूमैनिटेरियन जो बेसिकली ये हैबिट है वो यहाँ पर लोगों के सामने उभर करके आती है। लोकल टूरिज्म सेक्टर यहाँ पर बूस्ट होता है, उसमें एक नई हाइट देखने के लिए मिलती है। First half of 2022 more than 10 billion tourist जो हैं वो विलेज, अ, कश्मीर की हिस्ट्री में पहली बार ऐसा आया कि टूरिस्ट सीजन में इतने सारे लोग यहाँ पर आए। क्यों? क्योंकि टेररिज्म का नामो निशान धीरे धीरे ख़त्म कर दिया गया, अब उनको खतरा नहीं है कश्मीर के अंदर आने से, तो ये चीज़ें आपको मिलेंगी। इसके अलावा धीरे धीरे काउंटर टेररिज्म के जो चैलेंजेस हैं वो इवॉल्व भी हो रहे हैं और इमर्ज भी हो रहे हैं। लाइक पाकिस्तान उनको सपोर्ट कर रहा है, तो उस वजह से टेररिस्ट जो हैं वो और ज़्यादा एक्टिव यहाँ पर देखने के लिए, एक्टिव वैसे नहीं, उनकी खतरा जो है वो लगातार बढ़ा हुआ है, हालांकि देखने के लिए नहीं मिल रहा है लेकिन खतरा तो यहाँ पर बढ़ता है। जो, अ, चैलेंजेस हैं वो यहाँ पर बने हुए रहते हैं। जैसे लगातार रेडिकलाइजेशन अभी भी कंटिन्यू है, ओके, बट उनको डर लगता है इसलिए वो नहीं कर पाते। इसके अलावा टेररिस्ट रिक्रूटमेंट भी यहाँ पर चालू है। वाइल सिक्योरिटी फोर्सेज ने इस सिचुएशन को काफ़ी ज़्यादा, अ, कंट्रोल यहाँ पर किया है, बट लोकल टेररिस्ट रिक्रूटमेंट जो है उसमें अपटिक देखने के लिए मिला है। स्पेशली फोर, अ, पुलिस डिस्ट्रिक्ट्स हैं साउथ कश्मीर की, लाइक पुलवामा, शोपियां और कुलगांव है और अवंतीपुरा, यहाँ से ज़्यादा मात्रा में यूथ जो है उनको रिक्रूट जो है वो किया जाता है। अब यूथ को रिक्रूट करने के लिए काफ़ी ज़्यादा, अ, अ, बेसिकली हो जाता है। बेसिकली यूथ के पास भी आप देखोगे कि काफ़ी सारे मोटिव होते हैं कि इसको ज्वाइन कर लिया जाए। एक तो यही है कि पैसा नहीं होता, फिर माइंड को वगैरह को सब कहेगा। अभी पढ़ाता हूँ देखो मैं इसको। ओके, एक significant contributor to this local recruitment is the radicalisation of the local youth. तो इससे जो है वो आपके सिक्योरिटी चैलेंजेस बढ़ जाते हैं। कुछ फैक्टर हैं लाइक रेडिकलाइजेशन की प्रोसेस में ऐड जो है वो यहाँ पर मिलती है। इसके अलावा पीयर प्रेशर भी रहता है, एक दो उसके किसी दोस्त ने इस, अ, प्रोसेस को ज्वाइन किया हुआ हो तो वो उसको और लोगों को इन्फ्लुएंस करता है। विक्टिमहुड की फीलिंग आती है कि हमारे फैमिली में से ये जो है वो गए थे या उसका लड़का चला गया, इस तरीके से ये हो गई, सिक्योरिटी फोर्सेज ने मार दिया वगैरह वगैरह। तो इस तरीके की जो विक्टिमहुड फीलिंग है वो भी उनके अंदर में आती है और सेल्फ रेडिकलाइजेशन भी जो है वो यहाँ पर मिलता है, जो कि आपका वहाबी और सलाफी प्रोपागेंडा जो है उससे अनेबल होता है। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगी कि, अ, अ, इस तरीके से लोग जो हैं वो इस, अ, लोकल रिक्रूटमेंट का हिस्सा यहाँ पर बन जाते हैं। It is not a surprise that Kashmir valley उसके अंदर एक वर्चुअल डबलिंग देखने के लिए मिली है रिलीजियस सेमिनार्स की in the past few years. इसके अलावा साइबर स्पेस तेज़ी से बढ़ा है, जो यूथ हैं उनके अंदर डार्क वेब और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की काफ़ी ज़्यादा जानकारी हो गई है। इसके अलावा आप देखोगे कि रिलीजियस प्रोपागेंडा फैला करके भी इन चीज़ों को बनाया जाता है, जिससे कि रेडिकलाइजेशन यानी कि मानसिक जो, अ, अ, आप देखो परिवर्तन है वो बहुत तेज़ी से यहाँ पर होता चला जा रहा है। तो ये चीज़ें आपको मिलेंगी। नीचे देख रहे हो यहाँ पर एक ये दिया गया है लोकल टेररिस्ट रिक्रूटमेंट किस तरीके से यहाँ पर हो रही है। तो उनकी संख्या जो है वो, अ, अभी भी सही नहीं है, बढ़ रही है, ठीक है, धीरे धीरे बढ़ भी रही है, कम भी हो रही है। तो ये चीज़ एक चैलेंज यहाँ पर बनी हुई है।
इसके अलावा इसको काउंटर करने का काम प्रोसेस में बहुत सारे इनिशिएटिव लॉन्च किए हैं, जैसे इंडियन आर्मी ने एक इनिशिएटिव चलाया था that's called सही रास्ता। सही रास्ता मतलब क्या है कि यूथ जो है वो राइट ट्रैक पर आ जाए, अपने जो ये टेररिस्ट रिक्रूटमेंट वाला काम है इसको छोड़ दे और उनको sports training programme, integration tours, skill development, इन सब के द्वारा जो है एक उज्जवल भविष्य कामना यहाँ पर की जाती है। इसी तरीके के बहुत सारे initiative Jammu and Kashmir police ने भी यहाँ पर चलाए हुए हैं। इसके अलावा दूसरे नंबर पर जो चीज़ें उभर करके आ रही हैं जो कि हमें चुनौतियाँ दे रही हैं, that's called hybrid terrorist और वर्चुअल टेररिस्ट आउटफिट्स। ओके, तो ये जो हैं वो ये भी उभर करके आ रहे हैं। और इनकी अगर हम यहाँ पर बात करें तो with increasing counter insurgency operations and neutralising of many active militants, तो मिलिटेंसी एक्टिविटीज़ बहुत ही तेज़ी से एक्टिव तरीके से नहीं हो रही हैं, वो पैसिव तरीके से यहाँ पर हो रही हैं, लेकिन हो रही हैं। तो वो पैसिवली जो वर्क हो रहा है वो हाइब्रिड टेररिस्ट या वर्चुअल टेररिस्ट आउटफिट्स के द्वारा यहाँ पर किया जा रहा है। तो उन्होंने अपनी स्ट्रेटजी इस तरीके से यहाँ पर चेंज की है। वायलेंस को कमिट करने के लिए वो अब टेररिस्ट सिंपैथाइजर्स का यूज़ कर रहे हैं, उनका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं होता, वो जो है वो पुलिस की स्क्रूटनी से आसानी से यहाँ पर बच जाते हैं। इनको हाइब्रिड टेररिस्ट यहाँ पर कहा जाता है। टारगेट किलिंग्स के एक्ट्स में ये मौजूद यहाँ पर हो सकते हैं, इन एंड अराउंड श्रीनगर ये चीज़ें देखने के लिए मिल जाती हैं। इसके अलावा सिक्योरिटी फोर्सेज ने इस चीज़ को भी नोट किया है कि virtual terrorist group like Jammu and Kashmir Ghaznavi forces और रेसिस्टेंस फ्रंट, ओके, ये दोनों ग्रुप्स जो हैं वो आपके वर्चुअल टेररिस्ट ग्रुप के रूप में यहाँ पर लगातार उभर करके आ रहे हैं। ओके, ये एक और कुछ नहीं है, बट जो आपकी लश्कर तैयबा वगैरह हैं उन सबकी आपकी जो फ्रंट ऑर्गेनाइजेशन है वो यहाँ पर मिल जाएंगी। और अब लश्कर तैयबा एक्टिवली जो है वो पार्टिसिपेशन नहीं करता, वो इन ऑर्गेनाइजेशंस के ज़रिए, इन हाइब्रिड टेररिस्ट के जरिए जो है वो पार्टिसिपेट यहाँ पर करता है। ओके, जम्मू एंड कश्मीर अपनी टेक्निकल इंटेलिजेंस को बढ़ा रही है, इन चीज़ों को लगातार काबू यहाँ पर किया जाएगा। इसके अलावा पाकिस्तान नहीं मान रहा है, पाकिस्तान जो है वो इन्फॉर्मेशन यहाँ पर प्रोवाइड कराता है और इन्फॉर्मेशन जो है वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ज़रिए एंटी इंडिया प्रोपागेंडा यहाँ पर चलाते हैं। Anti India terrorist groups like Lashkar Taiba है, ये जे ई एम है, ये सब जो हैं वो आपके इनको फाइनेंशियल और मटीरियल सपोर्ट जो है वो यहाँ पर पाकिस्तान उपलब्ध कराता है और इस बात को जो है वो बेसिकली इंटरनेशनल सिनेरियो ने भी यहाँ पर माना है। In addition it has showed to level India, India को ये इंटरनेशनल मंच पर ये दिखाता है कि इंडिया कश्मीरी यूथ्स के लिए एक ह्यूमन राइट वायलेटर के रूप में उभर करके आया, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये प्रोपोगंडा जो है वो कश्मीर को, कश्मीर की जो सिचुएशन है उसको अटेंशन को लेने के लिए, साथ ही साथ जो इंटरनेशनल सिंपैथी है उसको गेन करने के लिए पाकिस्तान के द्वारा लगातार चालें यहाँ पर चली जाती हैं। ये जो इन्फॉर्मेशन वो वारफेयर कैंपेन है पाकिस्तान के द्वारा चलाया जाता है, इन्फॉर्मेशन के ज़रिए जितना हो सके इंडिया को दूर रखने की कोशिश करना, इंडिया की बुराई करना इंटरनेशनल मंच पर, ह्यूमन राइट वायलेशन का केस लगाने, ओके, ये सब चीज़ें यहाँ पर निकल करके आती हैं। ये एक सिग्निफिकेंट चैलेंज है क्योंकि जो कुछ हमने यहाँ पर अच्छे काम किए हैं, ये जो इन्फॉर्मेशन वारफेयर कैंपेन है ये हमारे इन अच्छे कामों को बुरे कामों में बदलने में देर नहीं लगाता।
हमने पोस्ट अगस्त 2019 पुलवामा अटैक के बाद काफ़ी ज़्यादा भारी मात्रा में अच्छे मेजर्स लिए हैं, हमने सॉफ्ट पॉलिसीज़ अपनाई हैं, हमने हार्ड पॉलिसी अपनाई है, हमने टेररिस्ट आउटफिट्स को दूर रखने की कोशिश की है, लेकिन वो सब जो मेजर्स हैं अगर एक बार ह्यूमन राइट्स वायलेटर का केस पाकिस्तान करता है तो हमारी जो पॉलिसीज़ हैं ये निगेटिव में तब्दील यहाँ पर हो जाती हैं, तो हमारे जो पॉजिटिव मेजर्स हैं वो इस तरीके से चेंज हो जाते हैं, इसलिए एक सिग्निफिकेंट चैलेंज के रूप में यहाँ पर उभर करके आता है। ओके, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर याद रखनी है। इसके अलावा आर्मी जो है वो श्रीनगर के अंदर चिनार कोप्स के नाम से जो है वो ये इंस्टीट्यूशन यहाँ पर चला रही है और इसमें जो है वो आपका काउंटर रेस्पॉन्स की बातें यहाँ पर की जाती हैं। इसके ज़रिए हम जो है वो पाकिस्तान को सबक सिखाने की बात यहाँ पर करते हैं। तो ये तो काफ़ी क्लियर यहाँ पर बात है कि रीजनल सिक्योरिटी के एनवायरनमेंट के लिए, पाकिस्तान के अटैम्प्ट्स को ख़त्म करने के लिए, कश्मीर की सिक्योरिटी सिचुएशन को बरकरार रखने के लिए ये सब चीज़ें ज़रूरी हैं। और जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उन्होंने Pakistan sponsored cross border terrorism और इसके प्रॉक्सीज़ के अगेंस्ट जो है वो टेबल को टर्न कर दिया, मतलब इनके जो मकसद है उनको लगातार ख़त्म करते हुए आए हैं, जिससे कश्मीर के अंदर बेटर गवर्नेंस यहाँ पर बन सके। और ये चीज़ें आपको थोड़ी सी याद रखनी है। इसी के साथ आर्टिकल ख़त्म होता है। आर्टिकल के अंदर काफ़ी अच्छे अच्छे पॉइंट्स जो हैं वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे। ओके, तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर याद रखनी है। इस पर्टिकुलर इमेज के अंदर देख सकते हो कि कहाँ से कितने टेररिस्ट जो रिक्रूटमेंट है वो यहाँ पर हुए हैं। तो आपको मिलेगा कि सबसे ज़्यादा जो है वो आपके पुलवामा, शोपियां और यहाँ से देखने के लिए मिल जाते हैं बारामूला, कुलगांव से। ओके, तो ये जो जगह हैं यहाँ से ज़्यादा केसेस मिल रहे हैं, तो पर्टिकुलर फोकस यहाँ पर करना चाहिए। यूथ्स को जो है वो ट्रेन करना चाहिए। देखो यूथ के पास एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी होगी तो वो खाली नहीं घूमेगा, और खाली नहीं घूमेगा तो उसका माइंड जो है वो बिजी रहेगा और इधर उधर की एक्टिविटीज़ में नहीं लगेगा। तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान में रख करके economic employment skill development opportunities हासिल करानी चाहिए। बात करते हैं आगे जम्मू एंड कश्मीर में इन्वेस्टमेंट बढ़ाने की, और ये आर्टिकल काफ़ी अच्छा है क्योंकि इसके अंदर जम्मू एंड कश्मीर की जो इंडस्ट्रियल पॉलिसी है 2021 से 2030 की, उसकी कुछ चीज़ों को बात करेंगे। For the UPSC purpose this article is not a great significance, okay, but आप देखोगे कि जम्मू एंड कश्मीर का जो सिविल सर्विसेज एग्जाम है उसके लिए ये एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल यहाँ पर हो जाता है। तो UPSC के छात्रों को जस्ट इसके कुछ फीचर्स पता होने चाहिए, बाकी डिटेल में नहीं जाना। यहाँ पर जो चीज़ें लिखी हुई हैं वो हमने आपको पहले से ही बताई कि जम्मू एंड कश्मीर को दो हिस्सों में यहाँ पर किया गया, एक है आपका union territory of Jammu and Kashmir, एक लद्दाख, और इसके ज़रिए जो है वो हम जो जम्मू एंड कश्मीर के अंदर इकोनॉमिक पोटेंशियल था उसको धीरे धीरे उभार करके लाने की कोशिश यहाँ पर कर रहे हैं। इसमें अगर हम बात करें इस पर्टिकुलर अगले आर्टिकल के अंदर यहाँ पर बात की गई है जम्मू एंड कश्मीर और हिमाचल प्रदेश की तुलना की गई है। आपको इसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बट आपको याद रखना है कि हिमाचल प्रदेश और जम्मू एंड कश्मीर की टोपोग्राफी लगभग लगभग सेम है, लेकिन हिमाचल प्रदेश के अंदर अच्छा खासा इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुआ है, जबकि जम्मू एंड कश्मीर के अंदर इतना भारी इकोनॉमिक एम्प्लॉयमेंट नहीं हुआ है।
ओके, तो ये कुछ चीज़ें जो हैं वो इस पर्टिकुलर आर्टिकल में बताई गई हैं। आपको ये सब डाटा जो है वो मुझे नहीं लगता कहीं पढ़ने की ज़रूरत है, ना ही आपसे कहीं पर जो है वो पूछा जाएगा। देख सकते हो कि पर कैपिटा डोमेस्टिक प्रोडक्ट कितना है, जबकि हिमाचल प्रदेश के अंदर जो है वो ज़्यादा है, जम्मू एंड कश्मीर के अंदर कम है, ऐसा कैसे? ओके, जबकि सेम चीज़ें जो है वो आपको मिल जाएंगी। तो इन्हीं चीज़ों को जो है वो हटाने की बात यहाँ पर हो रही है और जम्मू एंड कश्मीर को जो है वो एक मंच पर लाने की बात यहाँ पर हो रही है। तो ये जो आपका एक अनसस्टेनेबल सिनेरियो देखने के लिए मिलेगा, मिला, ओके, तो इसको चेंज करने की ज़रूरत है। मतलब जो सिचुएशंस अभी तक चलती हुई आ रही हैं आप उनको चेंज करने की ज़रूरत है और इसकी जर्नी को ट्रांसफॉर्म करने की ज़रूरत है। यहाँ पर प्राइवेट एंटरप्राइजेज और इन्वेस्टमेंट का बढ़ना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, जिससे कि जॉब्स क्रिएट हो, इनकम आए, इकोनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन पॉसिबल यहाँ पर हो सके। इसके लिए जम्मू एंड कश्मीर के अंदर इकोनॉमिक पॉलिसीज़ जो हैं वो लगातार लाई जा रही हैं। एक अप्रोप्रिएट इकोनॉमिक पॉलिसी की ज़रूरत है किसी भी रीज़न के लिए, जो उसको उसके एडवांटेजेस को भी देखे, वहाँ पर जो डिसएडवांटेजेस हैं उनको भी यहाँ पर देखे और एक पर्टिकुलरली जम्मू एंड कश्मीर का रीज़न है उसके लिए सही यहाँ पर हो सके। वहाँ की लोकेशन, टोपोग्राफी, उन सबको देखते हुए जो यूनियन टेरिटरीज़ है उसकी सबसे बड़ी दिक्कत थी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट। ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट का क्या मतलब है मैं आपको यहाँ पर समझा देता हूँ। ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट का मतलब ये है कि वहाँ पर लोकेशन और ज्योग्राफी आपको पता है, बहुत सारी पर्वत, दरारें, टनल्स वगैरह यहाँ पर मौजूद हैं, तो वहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बहुत ज़्यादा आ जाती है। दस रुपये की कोई चीज़ है, दस रुपये की उसमें ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट यहाँ पर लग गई, टोटल बीस रुपये की वहाँ पर पहुँच गई, जबकि उसके ऊपर एमआरपी कितना डला हुआ है, पंद्रह रुपये। समझ रहे हो, समझ रहे हो ये चीज़? मतलब फैक्ट्री से निकली दस रुपये की, जम्मू एंड कश्मीर में पहुंचानी है, लेट से दिल्ली से निकली, मुंबई से निकली और जम्मू एंड कश्मीर में पहुंची, दस रुपये की ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट लग गई और जम्मू एंड कश्मीर में पहुंच के उसकी वैल्यू हो गई बीस रुपये, जबकि एमआरपी जो है वो उसके ऊपर पंद्रह रुपये ही डला हुआ है। आप समझो कि आपको पाँच रुपये का प्रीमियम जो है वो यहाँ पर देना पड़ेगा। ये जो हाई जो है कॉस्ट यहाँ पर नज़र आई, ये एक काफ़ी बड़ी सिचुएशन मिल जाती है, जिससे कि देखोगे कि लोगों को चीज़ें खरीदने में भी यहाँ पर दिक्कत आती है। प्रोडक्ट जो है वो भारी यहाँ पर हो जाते हैं, प्रोडक्ट प्रोडक्ट्स की जो वैल्यू है वो यहाँ पर बढ़ जाती है। And appropriate strategy for such high cost economies which should guide both investor and policy maker is to promote या go in the production of goods and services in the niche area और segments where customers are willing to pay a premium amount which compensate for the disadvantage of the high transportation cost. इसमें ये कहने का मतलब ये है कि हाई ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट के कारण जहाँ पर प्रीमियम पे करना पड़ता था वहाँ पर ऐसी चीज़ों को प्रमोट करना है जो कि लोकली अवेलेबल यहाँ पर हो। नीचे एरिया का मतलब होता है उस पर्टिकुलर एरिया के अंदर में। ओके, तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। और यहाँ पर काफ़ी सारे प्रोडक्ट हो सकते हैं, these could be the products या सर्विसेज उस पर्टिकुलर रीजन की, स्पेशली जम्मू एंड कश्मीर की, जो कि वहाँ की नेचुरल स्ट्रेंथ है। नेचुरल स्ट्रेंथ वहाँ पर एप्पल्स काफ़ी ज़्यादा उगते हैं, वहाँ पर हाई क्वालिटी सेफ्रॉन बहुत ज़्यादा है। ओके, तो वो चीज़ें जो हैं वो आपको मिलती है। Local traditional skill, local knowledge, उसका यूज़ यहाँ पर किया जा सके ताकि इकोनॉमी को ट्रांसफॉर्म किया जा सके। जम्मू एंड कश्मीर की कुछ खास चीज़ें लाइक वहाँ का एप्पल आपको मिल जाएगा, पूरी क्वालिटी उसकी बढ़िया है।
इसके अलावा वॉलनट है, सैफरोन है, ये चीज़ें मिल जाएंगी। अपना एक यूनिक हैंडलूम यहाँ पर है, क्राफ्ट है, अपनी जो आ, आ, उनकी खान पान की व्यवस्था है, वो सब चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। इसके अलावा वहाँ पर जो हाइड्रो पावर का रिसोर्सेज हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा हैं, मैन पावर भी हाई क्वालिटी मिल जाएगी, मिनरल्स भी अच्छे खासे मिल जाएंगे। इसके अलावा डेस्टिनेशन फॉर टूरिस्ट तो वो वो हो ही जाता है। तो ये सब हैं जम्मू एंड कश्मीर की स्ट्रेंथ, ये चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। तो इसी स्ट्रेंथ को बढ़ावा देने के लिए, अट्रैक्ट करने के लिए इन्वेस्टमेंट को जम्मू एंड कश्मीर के अंदर इंडस्ट्रियल पॉलिसी 2021 से 2030 की यहाँ पर लाई गई। इससे यूटी के अंदर इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा, इंडस्ट्रियल ग्रोथ यहाँ यहाँ पर होगी। तो जो नई इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट स्कीम यहाँ पर लाई गई है ये अट्रैक्टिव तो है ही, लेकिन जो पास्ट में चीज़ें मिस हो गई हैं उनसे भी हम यहाँ पर कुछ सीख करके हमने नई पॉलिसी को यहाँ पर लॉन्च किया है। इस पॉलिसी में हायर इंसेंटिव दिए जाएंगे इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा देने के लिए। जम्मू एंड कश्मीर में अगर रिमोट एरिया के अंदर आप एक फैक्ट्री सेटअप करते हो तो आपको भारी मात्रा में इन्वेस्टमेंट यहाँ पर दिए जाएंगे ताकि जम्मू एंड कश्मीर के अंदर एक बैलेंस्ड डेवलपमेंट हो सके। ओके, पॉलिसी जो है वो आपको मिलेगा कि इन्वेस्टमेंट, ग्रोथ, एम्प्लॉयमेंट सभी चीज़ों की बात यहाँ पर करती है। अगर हम बात करें इसके ऑब्जेक्टिव्स की तो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन की बात यहाँ पर हो रही है। इसके अलावा हैवी लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्रीज़ की बात भी यहाँ पर हो रही है और साथ ही साथ प्रोडक्ट या सर्विसेज जो हैं वो काफ़ी अच्छे यहाँ पर हों, इस तरीके की वैल्यू के अंदर ऐसी सभी इंडस्ट्रीज़ की बात भी इसके अंदर में यहाँ पर की जा रही है। टूरिज़्म को इसके अंदर बढ़ाएंगे जो कि जम्मू एंड कश्मीर की ट्रेडिशनल स्ट्रेंथ है, हैंडीक्राफ्ट को बढ़ाएंगे, हॉर्टिकल्चर को बढ़ाएंगे। इसके अलावा कुछ नए सेक्टर जिनका इन्वॉल्वमेंट अभी जम्मू एंड कश्मीर के अंदर नहीं हो पाया है, लाइक हेल्थ केयर है, आईटी सर्विसेज हैं, आईटी अनेबल्ड सर्विसेज हैं, इन सब चीज़ों को भी यहाँ पर बढ़ाएंगे। Horticulture, post harvest management, film tourism, इन सबको भी यहाँ पर बढ़ाना है। तो ये चीज़ें जो हैं वो आप लोगों के लिए जाननी ज़रूरी हो जाती हैं। हमने एक्सपीरियंस से काफ़ी कुछ सीखा है और पॉलिसी जो है वो फाइनेंशियल सपोर्ट यहाँ पर उपलब्ध कराती है compare to the previous policies. नई पॉलिसी फाइनेंशियल सपोर्ट यहाँ पर उपलब्ध कराती है। अगर आप इंडस्ट्री में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, ये इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करने का एक तरीका है। मान लो कहीं और पर 100 करोड़ में इंडस्ट्री खुल रही थी, तो अगर जम्मू एंड कश्मीर में 100 करोड़ में खुल रही है तो बंदा कहीं और प्रेफर करेगा जम्मू एंड कश्मीर के चैलेंजेस को देखते हुए। लेकिन अगर जम्मू एंड कश्मीर की सरकार उससे कहती है कि हम आपको 10% इंसेंटिव यहाँ पर देंगे, तो उसके 10 करोड़ रुपए यहाँ पर बचेंगे और वो जम्मू एंड कश्मीर के अंदर इस चीज़ को सेटअप करेगा। ओके, तो ये प्रमोशन और इस तरीके से यहाँ पर काम किया जाता है फाइनेंशियल इंसेंटिव दे करके, और ये चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। इसके अलावा अगर आप देखें तो new policy by focusing on sectors that draw on the region strength, region की स्ट्रेंथ पर फोकस किया जाएगा। जैसा कि मैंने बताया हैंडलूम वगैरह या फिर ट्रेडिशनल स्किल्स वगैरह मौजूद हैं, उस पर भी फोकस किया जाएगा। और वो इन्होंने एक basically service sector positive list भी बनाई है जिस पर स्पेशल फोकस किया जाएगा। जम्मू एंड कश्मीर में पॉजिटिव लिस्ट का मतलब है tourism, film tourism, health care, education और स्किल डेवलपमेंट, इन पर फोकस जो है वो किया जाएगा। इससे सभी को बेनिफिट यहाँ पर होगा।
इसके अंदर बजटरी प्रोविजंस वगैरह में भी इंडस्ट्रियल पॉलिसी की बात यहाँ पर की गई। ओके, और एम यही है कि बजटरी प्रोविजंस के ज़रिए पॉलिसी की जो स्ट्रेंथ है उसको यहाँ पर मजबूत किया जाए। और इसके कुछ प्रोविजंस वगैरह वैसे जो पढ़ा दिए वो सफिशिएंट हैं, इससे ज़्यादा जानने की ज़रूरत आपको यहाँ पर नहीं पड़ेगी, बट फोकस जो है वो अलग अलग चीज़ों पर रहेगा। जैसे टूरिज़्म को भी यहाँ पर बढ़ाना है, तो टूरिज़्म के अंदर अगर हम देखें तो अभी तक वो जम्मू एंड कश्मीर टूरिज़्म के मामले में कभी भी टॉप टेन पर स्टेट या यूटीज़ के अंदर में नहीं आया, अगर हम टूरिस्ट के अराइवल्स की बात करें। लेकिन करंट जो यूटी का बजट है वो उसको यहाँ पर बढ़ाया गया है और अब बढ़ाने के बाद पिछहत्तर तरीके के नए डेस्टिनेशन जो हैं वो यहाँ पर तैयार किए जाएंगे, जो कि जम्मू एंड कश्मीर की टूरिज़्म इकोनॉमी को यहाँ पर बढ़ाएंगे और एक एम्प्लॉयमेंट इलास्टिक सेक्टर जो है वो यहाँ पर क्रिएट होगा। इससे एक स्पेशल और स्मार्ट कन्वर्जेंस देखने के लिए मिलेगा। अलग अलग जो कल्चर डिपार्टमेंट हैं उनका एक्सपेंडिचर भी यहाँ पर बढ़ाया गया है। कई सारे और नई चीज़ें लाइक ट्रेडिशनल फेयर्स जो हैं उनको ऑर्गेनाइज़ किया जाएगा। सूफ़ी फेस्टिवल हैं उनको रिमोट एरियाज़ में यहाँ पर जो है वो ऑर्गेनाइज़ किया जाएगा। जम्मू एंड कश्मीर के अंदर टूरिस्ट विलेज नेटवर्क स्कीम जो है वो यहाँ पर चल रही है। कहाँ पर इंटरनेशनल आए हुए लोग घूम सकते हैं उस चीज़ के ऊपर बेसिकली यहाँ पर है। इससे लोकल यूथ को भी इंसेंटिव देखने के लिए यहाँ पर मिल जाएगा। ये चीज़ें ये दिखाती हैं कि पिछले तीन सालों में जो काम यहाँ पर हुआ है उसकी वजह से जम्मू एंड कश्मीर में पिछले सात सालों में इतना टूरिस्ट कभी भी नहीं आया जितना कि इस बार देखने के लिए मिला। जम्मू एंड कश्मीर में tulip gardens very very famous आपको मिल जाएंगे। पहली बार रिकॉर्ड छत्तीस हज़ार टूरिस्ट एक साथ देखने के लिए मिले। सत्ताईस मार्च को पहली बार ऐसा यहाँ पर हुआ। चार अप्रैल को श्रीनगर के इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर इतनी भीड़ कभी नहीं देखी गई जितनी कि चार अप्रैल को यहाँ पर देखने के लिए मिली। दो हज़ार बाईस में नब्बे फ्लाइट्स रिकॉर्ड जो हैं वो इन एंड आउट कश्मीर देखने के लिए मिली। ओके, तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। इसके बाद हॉर्टिकल्चर को भी बढ़ावा देना है। हॉर्टिकल्चर के अंदर में भी बजट में काफ़ी प्रोविज़न किए जाते हैं। इसके अंदर आप देखो कोल्ड स्टोरेज कैपेसिटी एक्सपेंशन यहाँ पर करना है, एप्पल्स के लिए प्रोडक्टिविटी इंक्रीज़ यहाँ पर करनी है और कार्डिंग वगैरह करके। इसके अलावा हाई वैल्यू और जो लो वॉल्यूम एग्रो प्रोडक्ट हैं लाइक एरोमेटिक या कैश क्रॉप्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, उनके लिए भी बजट में इनिशिएटिव लाए गए हैं। इसके अलावा जम्मू एंड कश्मीर के अंदर जी आई सर्टिफिकेशन इनिशिएटिव से रिलेटेड सैफरॉन वगैरह जैसे उसको जी I tag मिला हुआ है ना, ओके, तो उसके लिए स्पेशल जो है वो फोकस यहाँ पर होगा। प्रोडक्टिविटी इंक्रीज़ की जाएगी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को देखते हुए, ताकि जो सैफरॉन कल्टीवेशन है उसका साइज़ जो है वो यहाँ पर इंक्रीज़ किया जा सके और सेक्टर को स्पेशली इंटरनेशनल मंच पर ला करके खड़ा किया जा सके। इसके अलावा फॉरेन ट्रेड और इन्वेस्टमेंट में भी फोकस किया जाएगा। फॉरेन ट्रेड और इन्वेस्टमेंट पे फोकस करने के लिए इंडिया ने हाल ही में यूएई के साथ comprehensive economic partnership agreement sign यहाँ पर किया था और जम्मू एंड कश्मीर से फॉरेन ट्रेड इन्वेस्टमेंट को बढ़ाने के लिए ये काम अच्छा है। Not only Jammu and Kashmir but पूरे इंडिया से, लेकिन इससे फोकस तो यहाँ पर बढ़ेगा। ओके, तो गल्फ इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजी के जरिए ये सब चीज़ें यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगी। इसके अलावा impact on Jammu and Kashmir bound statement की अगर हम बात करें, what was the impact of all these policies on the investor with respect to the Jammu and Kashmir, combined with the end of constitutional uncertainty जो कि यहाँ पर ख़त्म कर दी। अब एक बेटर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन यहाँ पर बन गई है, तो इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ रहा है, स्ट्रेटजीज जो है वो यहाँ पर बढ़ रही है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहा है, इन्वेस्टर्स जो है वो आ रहे हैं, एंथुसियास्टिक रेस्पॉन्स देखने के लिए मिल रहा है पॉलिसीज़ का। तो ये कुछ फ़ायदे हैं जो कि इकोनॉमिक कॉन्स्टिट्यूशनल अनसर्टेनिटी के हटने के कारण यहाँ पर देखने के लिए मिले। इन्वेस्टर्स जो हैं वो पहले किसी और स्टेट में चले जाते थे, बट अब यूनियन टेरिटरी के अंदर में इन्वेस्टमेंट यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है और ये सब सक्सेसफुल दिखाता है आपका इंडस्ट्रियल पॉलिसी की। और इसके अलावा अगर आप देखोगे तो ये चीज़ें और नहीं पढ़नी। यूएई से भी काफ़ी सारा इन्वेस्टमेंट जो है वो आपको इस पर्टिकुलर रीजन में देखने के लिए यहाँ पर मिल जाएगा। As we argue in the next session, this argues well both for the region and investors. तो ये जो आगे आर्ग्यू दिए गए हैं आपको इनको पढ़ने की ज़रूरत यहाँ पर नहीं पड़ेगी। वैसे मैंने आपको काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर पढ़ा दी हैं। हॉर्टिकल्चर क्षेत्र में किस चीज़ की बात की गई है, IT services की भी बात हमने यहाँ पर कर ली, ओके। और इसके अलावा एजुकेशन और हेल्थ के क्षेत्र में भी काफ़ी अच्छा काम है, जैसा कि बताया एम्स वगैरह यहाँ पर बन रहे हैं, पीएम जो पीएम जे वी वाई सेहत स्कीम भी यहाँ पर लॉन्च की है, यहाँ पर नहीं दी गई है, ओके, यहाँ पर नहीं दी गई है, बट आपको पता है कि हमने पढ़ा दिया ऊपर, ओके। तो ये चीज़ें जो है वो पॉलिसी मदद करेगी। देखो UPSC में तो बहुत कम चांसेस हैं कि जम्मू एंड कश्मीर के ऊपर स्पेशली इंडस्ट्रियल पॉलिसी के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाए। आप लोग समझदार हैं, प्रीवियस ईयर के पेपर उठा करके देखिए, ओके, उसमें इस तरीके के क्वेश्चन नहीं निकलेंगे। लेकिन फिर भी मैंने इसके ऊपर लगभग 10 मिनट इसके ऊपर टॉक कर लिया है आपसे, दिस इज़ सफिशिएंट, ओके। इससे ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है, कम से कम टाइमलाइन तो पता हो आपको कि 2021 से 2030 के लिए पॉलिसी लॉन्च की गई है, ताकि कुछ उल्टा सीधा ना लिख दो कहीं, ओके। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर याद में रखनी है, बस सफिशिएंट है। और हाइड्रो पावर जनरेशन भी यहाँ पर होता है, आईटी सर्विसेज बढ़ेंगी, ये सब चीज़ें बढ़ेंगी, इसके जरिए आर्टिकल को ख़त्म किया जाता है। इसके अलावा आगे चलते हैं और लिखा हुआ है Jammu and Kashmir film policy 2021 और सिनेमेटिक पैराडाइज के रूप में बेसिकली इसको बताया गया है। तो जम्मू एंड कश्मीर के अंदर अपनी एक खुद की ब्यूटी यहाँ पर आपको मिल जाएगी और उसी ब्यूटी का यूज़ करके सिनेमा का इन्वेस्टमेंट भी हमें यहाँ पर जो है वो बढ़ाना है। इसमें अगर हम यहाँ पर बात करें तो फिल्म सेक्टर की मजबूती के लिए अगस्त 2021 में Jammu and Kashmir film policy 2021 यहाँ पर लॉन्च की गई थी। इसमें आप देखोगे कि बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स हैं इसके, ताकि जम्मू एंड कश्मीर को एक फिल्म मेकिंग डेस्टिनेशन के रूप में यहाँ पर बनाया जा सके। टूरिज्म से काफ़ी ज़्यादा एवेन्यू यहाँ पर आए, फिल्म टूरिज्म स्पेशली इसको यहाँ पर कहते हैं। जैसे एम आई सिक्स नाम की मूवी थी ना, मिशन इम्पॉसिबल सिक्स, उसकी शूटिंग जो है वो यहाँ जम्मू एंड कश्मीर में हुई थी, ओके। तो ये चीज़ें दिखाती हैं कि किस तरीके से जो इंटरनेशनल फिल्म टूरिज्म भी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। अगर हम बात करें पॉलिसी की, तो ये पॉलिसी यहाँ पर लॉन्च की गई है और इसमें काफ़ी सारी फिल्म फ्रेटर्निटी भी यहाँ पर मौजूद है, नहीं पढ़ना, ओके, इग्नोर मारो इसको। और इसमें अगर आप यहाँ पर देखें तो इंडियन स्टेट्स के लिए और ग्लोबली दोनों में इस चीज़ को बढ़ाने की बात है। फिल्म पॉलिसी जो है बेसिकली इस चीज़ की बात करती है। और इसमें यही है कि अगर आप जम्मू एंड कश्मीर में फ़िल्म की शूटिंग करते हो तो आपके लिए काफ़ी सारे जो पॉलिसी सपोर्ट्स हैं वो यहाँ पर उपलब्ध कराए जाएंगे। ओके, तो ये पॉलिसी सपोर्ट कौन-कौन से हैं उनको हम यहाँ पर देखते हैं। उससे पहले जम्मू एंड कश्मीर की कुछ यूनिक चीज़ें दी गई हैं, लाइक सिनो क्लाउड माउंटेन माउंटेन्स वहाँ पर हैं, ब्रीथ टेकिंग वैलीज़ आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, पिक्चरस स्प्रिंग्स आपको मिल जाएंगे, रिच हेरिटेज यहाँ पर है। ये चीज़ें आपको याद रखनी है, बाकी ये सब छोड़ सकते हो। ओके, ये तो आपको पता है, ये सब पढ़ने की ज़रूरत नहीं होती, ये आपको पता है। ओके, इसके अलावा अगर आप यहाँ पर देखो तो लगभग बारह क्लोजेस के करीब क्लोजेज हैं आपकी Jammu and Kashmir film policy के अंदर, जो कि अगले पाँच सालों में सौ करोड़ के इन्वेस्टमेंट के जरिए world class film making destination India का इसको बनाने की बात यहाँ पर चल रही है दो हज़ार छब्बीस तक। ये वाला पैसेज याद रख लो UPSC के एस्पिरेंट, बाकी जो है वो ऊपर जो पढ़ा उसको भूल भी सकते हो। ओके, जो मतलब इस पर्टिकुलर आर्टिकल के अंदर में यहाँ पर पढ़ा। इसमें अगर हम देखो तो जो आपके पॉलिसी है वो ऑफर करती है कि कंट्री के अंदर बेस्ट इन इंटेंजिबल और टेंजिबल इंसेंटिव्स यहाँ पर उपलब्ध कराए जाएं फिल्म शूटिंग के लिए, फाइनेंशियल इंसेंटिव भी यहाँ पर दिए जाएं, वर्ल्ड क्लास सपोर्ट और अपग्रेडिंग इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पर मिले, लाइक सिटीज़ स्टूडियो बने बनाए मिले, मल्टीप्लेक्स जो है वो बने बनाए मिले, सिंगल विंडो सेल क्लियरेंस आपको मिले। देखो शूटिंग करने जा रहे हो तो ऐसे शूटिंग नहीं हो जाती कि कैमरा लेके पहुँच गए शूटिंग हो गई, आपको अलग अलग मिनिस्ट्री से परमिशन लेनी पड़ती है, तो उस परमिशन के लिए कई सारे सिंगल सेल डेवलपमेंट भी यहाँ पर किए गए हैं। ओके, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। इससे एडमिनिस्ट्रेटिव एफिकेसी भी बनेगी, अलग अलग तरीके के पोर्टल्स भी बनाए गए हैं और लोकल जो लोग हैं उनको स्किल भी प्रोवाइड की जा रही है कि किस तरीके से आप यहाँ पर जो टूरिज़्म के लिए लोग आएंगे, फिल्म शूटिंग के लिए लोग आएंगे, उनको गाइड कर सकते हो वगैरह वगैरह। ओके, तो ये चीज़ें इस तरीके से यहाँ पर मिलेंगी। इसके अलावा पॉलिसी के द्वारा Jammu and Kashmir film development council भी यहाँ पर बनाई जा रही है, जो कि इस चीज़ में यहाँ पर मदद करेगी। ओके, तो एक काउंसिल है और सिंगल विंडो सेल है वो आपको मिल जाएगी। ये चीज़ें याद रखनी है। तो दो चीज़ों की बात हमने की, एक dedicated Jammu and Kashmir film development council की बात हो गई और इसके अलावा आप यहाँ पर देखोगे कि एक सिंगल विंडो सेल की यहाँ पर बात हो गई, जिससे कि प्रोसेसिंग टाइम को फास्टेस्ट यहाँ पर किया जा सके, जल्दी से जल्दी मूवी जो है वो शूट हो सके ताकि आगे भी वो यहाँ पर आएँ। ओके, तो ये चीज़ें थोड़ी सी यहाँ पर याद रखो, बाकी इग्नोर मारो, कोई ज़रूरत नहीं है। ओके, ये ये चीज़ आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है कि आखिर उसमें क्या दिया गया है। जम्मू एंड कश्मीर के जो लोग हैं स्पेशली जो सिविल सर्विसेज का एग्ज़ाम दे रहे हैं उनको तो यहाँ पर कवर करना ही करना है, मुझे सिर्फ यहाँ पर इतना ही पढ़ाना था। इसके अलावा आप देखो कि वहाँ पर कई सारे जो एनुअल फिल्म फेस्टिवल भी ऑर्गेनाइज़ किए जाते हैं, वहाँ पर काफ़ी सारी फिल्म फ्रेटर्निटी आती है लोगों में जो फिल्म मेकिंग कम्युनिटी है उनके अंदर बेसिकली आइडियाज़ का एक्सचेंज होता है। हो सकता है कि वो उनकी कल्चर, आर्ट, ट्रेडिशन, हेरिटेज ऊपर के ऊपर जो मूवीज़ हैं वो भी यहाँ पर तैयार करें, उनको प्रेरणा भी यहाँ पर मिलती है। फिर ये फिल्म अवार्ड्स भी जो है वो यहाँ पर दिए जाते हैं, याद रखने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा जम्मू एंड कश्मीर की जो फिल्म्स हैं उनका रेस्टोरेशन और प्रिजर्वेशन भी यहाँ पर किया जाता है। ओके, और इसके अलावा फैम ट्रिप्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। Okay, that is called familiarisation trips. और गवर्नमेंट्स के द्वारा पोटेंशियल इन्वेस्टर्स, फिल्म मेकर्स जो आपके डिसीजन मेकर्स होते हैं उनके साथ में मिलकर के इन चीज़ों को एनकरेज यहाँ पर किया जाता है। ज़्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं, मैं पहले से ही बता रहा हूँ, मुझे जस्ट ये आर्टिकल को यहाँ पर कवर करना है। ओके, इसके अलावा ये आर्टिकल के अंदर आपको दिया गया है कि एक प्रोग्राम चलता है इसको redefining the paradise. Paradise Jammu and Kashmir को कहा जाता है, उसको रीडिफाइन करने की बात है। जम्मू एंड कश्मीर के अंदर मिशन यूथ इनिशिएटिव्स चल रहे हैं, वो अपने वहाँ के लोकल इनिशिएटिव्स हैं। आ, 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 इनको थोड़ा सा UPSC के छात्र जो हैं वो रटने की कोशिश ना करें, आपके किसी काम के नहीं हो जाते। Jammu and Kashmir civil services के जो छात्र हैं या जो लोग Jammu and Kashmir civil service का फॉर्म भर रहे हैं उन लोगों के लिए चीज़ें ज़रूरी हो जाती हैं। उनको तो अगर जम्मू एंड कश्मीर में एक रोड भी बन रही है ना तो उसको भी यहाँ पर देखना पड़ेगा। ओके, तो बट हमारे लिए एज अ UPSC एस्पिरेंट ये ज़रूरी नहीं हो जाता। हमें फिल्म पॉलिसी के बारे में जितना जानना था हमने जान लिया। UPSC क्वेश्चन नहीं पूछेगा मेंस के अंदर, बट एज ए एस्पिरेंट आपको नॉलेज होनी चाहिए। उसके बाद आगे बात करते हैं कि कैसे ईज़ ऑफ लिविंग को बेहतर किया जा रहा है जम्मू एंड कश्मीर के अंदर। तो फिर वही बात, मैं उन्हीं चीज़ों को पढ़ाऊंगा इसके अंदर जो कि नेशनल लेवल पर या इंटरनेशनल लेवल पर इंपॉर्टेंट होंगी। ओके, जैसे ये टनल यहाँ पर बन रही है, हमें नहीं पढ़नी। इसके अलावा अगर हम देखें तो कंट्री की जो फर्स्ट पंचायत है जो कि कार्बन न्यूट्रल यहाँ पर होने वाली है वो है आपकी पल्ली, और यहाँ पर 500 किलोवाट का सोलर पावर प्लांट जो है वो यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर जी ने खुद ही इनॉग्रेट किया। UPSC के लिए इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। इसके अलावा आप देखोगे कि ये सब आपको नहीं पढ़ना, ये सब हमें नहीं पढ़ना। ओके, ये सब एनएच पर क्या-क्या काम हो रहा है हमें नहीं पढ़ना। अमरनाथ यात्रा को स्ट्रीमलाइन करने के लिए काफ़ी इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं, रोपवे वगैरह बनाए जा रहे हैं, like Jammu and Kashmir ropeway develop हो रहे हैं, कहाँ से कहाँ तक not important. Central sector scheme है प्रसाद, इसके अंदर में जो टूरिस्ट डेस्टिनेशन है उनको बेहतर किया जाता है, और टूरिस्ट डेस्टिनेशन में स्पेशली जो दरगाह हजरत बल है उसको बेसिकली एट द सेंटर यहाँ पर रखा गया है। इसके अलावा और स्कीम्स आपको मिल जाएंगी जो कि जम्मू एंड कश्मीर के अंदर इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट को बढ़ावा देने के लिए मदद यहाँ पर कर रही हैं। जम्मू एंड कश्मीर को ओपन डेफिकेशन फ्री भी डिक्लेयर किया गया स्वच्छ भारत मिशन के अंदर, याद रखना। इसके अलावा अगर आप देखें तो सौभाग्य स्कीम है, उजाला है, उज्ज्वला है, इसमें काफ़ी सारा हंड्रेड परसेंट सैचुरेशन जो है वो यहाँ पर किया गया, बहुत सारे बेनिफिशरीज़ को इंक्लूड किया गया। कितने, नॉट इंपॉर्टेंट, बट ये सारी स्कीम्स यहाँ पर चला रहे हैं। इंद्रधनुष स्कीम भी यहाँ पर चल रही है इम्यूनाइजेशन के लिए जो है, ओके, बच्चों के ये चीज़ें आपको मिलेंगी। फिर ग्राम सड़क योजना के अंदर रोड कनेक्टिविटी भी यहाँ पर बढ़ा रहे हैं, इंटरनेशनल फ्लाइट जो है उनको भी यहाँ पर जो है वो ला रहे हैं। जियोग्राफिकल इंडिकेशन के अंदर में मैंगो, लीची, चेरी, वॉलनट कोशिश की जा रही है, जो कश्मीरी सैफरॉन है जिसको जीआई टैग मिला हुआ है उसको और उसकी प्रोडक्शन बढ़ाया जाए और उसको इंटरनेशनल मार्केट उपलब्ध कराया जाए। फास्ट ट्रैक रिक्रूटमेंट भी यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है। ओके, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। इसके अलावा एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ तो हासिल कराई जा रही हैं, स्किल्ड लेबर, अनस्किल्ड लेबर सब आपको यहाँ पर मिल जाएगा, बट रटने की ज़रूरत नहीं है कि क्या है, बस प्रोजेक्ट तो आपको पता है, डरने की ज़रूरत नहीं है इसमें। फिर ये आप इग्नोर कर सकते हो कि कितने प्रोजेक्ट लॉन्च किए जा रहे हैं, किस पर्टिकुलर के yojana के अंदर में कितने करोड़ रुपए के वगैरह वगैरह। यहाँ पर ये सब दिया गया है कि कितनी रोड की लेंथ थी, प्रेजेंट में कितनी हो गई, पहले कितनी थी, 2019 से पहले कितनी थी, 2019 के बाद कितनी थी। ओके, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। हेल्थ के सेक्टर में मैंने बताया दो नए एम्स बन रहे हैं, इसके अलावा सात नए मेडिकल कॉलेज बन रहे हैं, दो कैंसर इंस्टीट्यूट यहाँ पर बन रहे हैं। जल जीवन मिशन जिसमें हमें 2024 तक टैप्ड पाइपलाइन जो कनेक्शन है वो यहाँ पर पीने का पानी उपलब्ध कराना है, उसकी भी बात यहाँ पर जो है वो कर रहे हैं। भाई ये तो ज़रूरी है सब चीज़ें। ओके, इसके अलावा एजुकेशन के अंदर आई आई टीज़, आई I am ये सब जो है वो डेवलप किए जा रहे हैं। इरीगेशन और फ्लड कनाल सर्विसेज भी यहाँ पर उपलब्ध कराई जा रही हैं। ओके, तो ये सब सब चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएगा। त्राल लिफ्ट इरीगेशन स्कीम है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगी, याद रख लेना इस चीज़ को। ओके, और ये इतना। तो दोस्तों आगे चलते हैं और यहाँ पर बात करेंगे टूरिज़्म सेक्टर की। जम्मू एंड कश्मीर के अंदर स्पेशली जो टूरिज़्म है वो किस तरीके का होना चाहिए, और सिर्फ टूरिज़्म ही नहीं होना चाहिए, वो सस्टेनेबल भी होना चाहिए, क्योंकि अनसस्टेनेबल टूरिज़्म तो प्राचीन समय से चला हुआ ही आ रहा है। बात करेंगे on the paradise of earth, यानी कि कश्मीर की धरती पर सस्टेनेबल टूरिज़्म को कैसे प्रमोट किया जा सकता है, उसकी बात यहाँ पर की गई है। अगर हम यहाँ पर बात करें, टूरिज़्म एक काफ़ी इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री बन जाती है पूरे इंडिया के लिए है। इंडिया में बहुत सारी डाइवर्सिटी है। उसके अलावा आप देखो कि टूरिज़्म से जो है वो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी काफ़ी सारी मिलती है, जनरेशन ऑफ इनकम भी यहाँ पर होता है और इसका डायरेक्ट इम्पैक्ट भी पड़ता है कई सारे सोशियो इकोनॉमिक सेक्टर्स पर भी। अगर टूरिज़्म जो है वो बेहतर है, इससे आप देखोगे कि ये जो टूरिज़्म है ये और इंडस्ट्रीज से भी डायरेक्टली रिलेटेड है, लाइक ट्रांसपोर्टेशन है, लॉजिंग है, कैटरिंग है, कॉटेज इंडस्ट्रीज़ है। ओके, तो इसमें जो है वो फाइंड अगर आप अपॉर्चुनिटी कर लेते हैं तो टूरिज़्म बिजनेस भी जो है वो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन यहाँ पर हो जाता है। और अगर आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा, but unfortunately there is followed by the major strain on the natural resources of the sensitive ecosystem. But एक दिक्कत ये भी है क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर लद्दाख रीजन जो है वो सेंसिटिव इकोसिस्टम में आता है, स्पेशली हिमालयन इकोसिस्टम में भी आ जाता है। ओके, तो वहाँ पर अगर टूरिज़्म पर प्रेशर जो है वो बढ़ा, यानी कि ओवर टूरिज़्म देखने के लिए मिला, तो जो इकोलॉजी है, वहाँ का एनवायरनमेंट है, वहाँ का जो टेरान है, वो सब खतरे में यहाँ पर आ सकता है। ओके, इसके अलावा जो क्लाइमेट चेंज है उसके भी अपने इम्पैक्ट यहाँ पर पड़ते हैं। वहाँ पर जो ग्लेशियर्स हैं वो बहुत तेज़ी से यहाँ पर पिघल रहे हैं, स्नोफॉल लगातार डिक्रीज़ हो रहा है over the past two decades अगर हम देखें। रेनफॉल की जो पैटर्न है वो इरेगुलर यहाँ पर हो गए हैं, फ्लैश फ्लड्स जो हैं उनकी कंडीशंस देखने के लिए मिलती हैं, जिसकी वजह से लेह लद्दाख रीजन में क्लाउड बर्स्ट की सिचुएशन भी यहाँ पर बन जाती है। तो लद्दाख की जो लॉन्ग टर्म सस्टेनेबिलिटी है उसमें ये सारे चैलेंजेस यहाँ पर देखने के लिए मिलते हैं। लद्दाख की गवर्नमेंट काफ़ी अच्छे काम भी कर रही है, स्पेशली वेस्ट मैनेजमेंट से रिलेटेड भी, ताकि एनवायरनमेंट को बचाया जा सके, कार्बन के जो इमिशंस हैं उनको यहाँ पर कम किया जा सके और हिमालयन इकोसिस्टम को बचाया जा सके।
तो ये चीज़ें आपको कुछ यहाँ पर मिल जाएंगी। इसके अलावा सेंट्रल गवर्नमेंट भी इस चीज़ पर वर्क कर रही है कि लद्दाख को एज अ टूरिस्ट डेस्टिनेशन यहाँ पर बनाना है, उसमें एडवेंचर होना चाहिए, अपनी कल्चर और रेस्पॉन्सिबल टूरिज्म, इन तीनों चीज़ों पर फोकस के साथ टूरिज्म को जो है वो यहाँ पर बढ़ाना है। और इसके लिए कई सारे रुपए भी यहाँ पर दिए गए हैं। जम्मू एंड कश्मीर लद्दाख के अंदर जो स्वदेश दर्शन स्कीम है या प्रसाद स्कीम है, हृदय स्कीम है मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म की, इन सब स्कीम्स के जरिए जो है वो हाई वैल्यू और लो इम्पैक्ट टूरिज्म क्रिएट करने की बात यहाँ पर की जा रही है। समझ रहे हो, मतलब टूरिज्म से फ़ायदा ज़्यादा से ज़्यादा हो, वैल्यू ज़्यादा से ज़्यादा मिले और उसका इम्पैक्ट जो है वो जो इकोलॉजी है उस पर कम से कम यहाँ पर पड़े। तो इस तरीके का टूरिज्म जो है वो यहाँ पर बात हो रही है, जिससे सस्टेनेबल और इंक्लूसिव ग्रोथ देखने के लिए मिलेगी, लोकल कम्युनिटीज़ को इससे यहाँ पर फ़ायदा होगा। और टूरिज़्म जो है वो सस्टेनेबल होना चाहिए ताकि लोकल इकोलॉजी पर जो निगेटिव इम्पैक्ट हैं वो कम से कम पड़े, पॉपुलेशन वगैरह पर भी, और टूरिज़्म को जो है वो मॉनिटर्ड भी यहाँ पर करना पड़ेगा। मतलब रेगुलेटरी टूरिज़्म होना चाहिए, ओवर टूरिज़्म जो है वो यहाँ पर नहीं होना चाहिए। ये बात मैंने आपको क्लियर की। इसके अलावा अगर हम देखें और लद्दाख के अंदर टूरिज़्म को तो प्रमोट कर ही रहे हैं, इसके अलावा लोकल्स के लिए एम्प्लॉयमेंट भी मिलेगा। सेम बातें हैं, सेम बातें हैं, ओके, तो चीज़ें वही हैं। और इससे जो लद्दाखी कल्चर है वो भी आपकी बाहर की दुनिया में पहुंचेगी, रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड को इसके बारे में जानकारी यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी। इसका होलिस्टिक डेवलपमेंट हो पाएगा, नई अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो बन पाएंगी, कनेक्टिविटी बढ़ेगी, इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ेगा, सस्टेनेबल और कम्युनिटी बेस्ड जो ग्रोथ है वो यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी। ओके, तो ये सब चीज़ें जो हैं वो पूरे इंडिया के लिए कॉमन है, लद्दाख के लिए भी कॉमन है। इंडिया की कल्चर को भी बढ़ाना चाहते हैं, लद्दाख की कल्चर को भी बढ़ाना चाहते हैं, इससे वुमेन एम्पावरमेंट भी यहाँ पर होगा। जम्मू कश्मीर और लद्दाख तीन अलग अलग डिस्ट्रिक्ट रीजन्स हैं, अपना अपना फीचर है, कॉमन फीचर्स भी हैं, अलग अलग फीचर्स भी हैं। ओके, यहाँ पर कई सारे डोमेस्टिक विजिटर्स और फॉरेन विजिटर्स सब लोग यहाँ पर आते हैं। ओके, सब लोग यहाँ पर आते हैं और अलग अलग जो सर्विसेज यहाँ पर मौजूद हैं, लाइक ट्रांसपोर्टेशन है, हॉस्पिटलिटी है, हॉर्टिकल्चर है, हैंडीक्राफ्ट है, स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग है, ये सब जो सर्विस सेक्टर इंडस्ट्रीज़ हैं इनमें ग्रोथ देखने के लिए यहाँ पर मिलेगी। कश्मीर को हम पैराडाइज ऑन अर्थ कहते हैं और मेजर टूरिस्ट डेस्टिनेशन के रूप में उभर करके आया है। इसको स्विट्जरलैंड ऑफ द ईस्ट भी यहाँ पर कहा जाता है। यहाँ पर भारी मात्रा में स्नो कैप्ड माउंटेन्स मिल जाएंगे, रिवर्स मिल जाएंगी, फ्रेश वाटर लेक्स मिल जाएंगी, जो कि विजिटर्स को राफ्टिंग, स्काइंग और आप देखो माउंटेनिंग, हाइकिंग, इन सब का तो सिनेरियो उपलब्ध कराती कराती हैं। इसके अलावा उनको एस्थेटिक जो ब्यूटी है नेचर की वो भी यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है। तो ये सब पॉइंट्स आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे। और इसके अलावा अगर हम देखें तो जम्मू एंड कश्मीर के अंदर काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स जो हैं वो भी यहाँ पर उगते हैं। हर एक डिस्ट्रिक्ट जो है वो अपना खुद का एक स्पेशल ऐसा कुछ नेचुरल रिसोर्स जो है वो लेकर के बैठती है, that is called adventure tourism भी इसको कह सकते हैं। एडवेंचर टूरिज्म में आप देखो तो रिवर राफ्टिंग आ जाती है, माउंटेन क्लाइंबिंग आ जाती है, इन सब के अलावा पिलग्रिमेज टूरिज्म, ओके, और इसके अलावा आप देखो वाइल्ड लाइफ टूरिज्म है, इसके अलावा हेरिटेज टूरिज्म है, और कहीं उस पर्टिकुलर जगह का फूड अच्छा है तो इथनिक फूड फेस्टिवल्स भी यहाँ पर होते हैं, कल्चरल इवेंट्स हो सकते हैं, हैंडीक्राफ्ट्स वगैरह हो सकते हैं। ये सब चीज़ें भी जो हैं वो आपकी टूरिज़्म का ही पार्ट यहाँ पर बन जाती हैं। लेकिन बात करते हैं टूरिज़्म की, तो वो अनप्रेसिडेंटेड इंक्रीज़ नहीं देखने के लिए मिलना चाहिए। टूरिज़्म में तेज़ी से बढ़ोतरी के कारण ओवर टूरिज़्म यहाँ पर हो गया है, जिससे कि नेचुरल रिसोर्सेज पर निगेटिव इम्पैक्ट यहाँ पर पड़ रहे हैं। कल्चरल लिजेसी और क्वालिटी की क्वालिटी ऑफ लाइफ भी धीरे धीरे वहाँ पर ख़त्म हो रही है। देखो वेस्ट जहाँ पर पहुँच गया ना, समझ लो वहाँ पर क्वालिटी ऑफ लाइफ धीरे धीरे ख़त्म होनी शुरू हो जाती है। ओके, तो इसका मतलब ये है कि सस्टेनेबल टूरिज़्म की तरफ फोकस यहाँ पर करना पड़ेगा। तो जो बेसिकली आप देखो कि निगेटिव इफेक्ट्स हैं उनको अवॉइड करना पड़ेगा, जो पुअरली मैनेज किए जा रहे हैं अब उनको मैनेज करना पड़ेगा। ओवर टूरिज्म को एज ए पोटेंशियल रिस्क जो है वो हमें यहाँ पर लेकर के चलना पड़ेगा और एक बैलेंस बिठाना पड़ेगा कि इकोनॉमी यानी कि पैसा तो आ रहा है टूरिज्म से, उसके अलावा एनवायरनमेंट का नुकसान बिल्कुल भी ना हो और सोशियो कल्चर कंसिक्वेंसेज भी जो है वो अच्छे हों टूरिज्म के। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। W U N W T O के हिसाब से देखें तो एक सस्टेनेबल टूरिज्म क्या होता है, कुछ भी नहीं है। सस्टेनेबल टूरिज्म वो होता है कि रिसोर्सेज का बेस्ट यूज़ हो, बेस्ट यूज़ कर सकते हो, वाइज यूज़ कर सकते हो, सस्टेनेबल यूज़ कर सकते हो, लेकिन वो सही तरीके से यूज़ यहाँ पर होना चाहिए। ओके, तो इकोलॉजिकल जो प्रोसेस है उसको तो मेंटेन करके रखना ही है, नेचुरल हेरिटेज का प्रिजर्वेशन भी होना चाहिए, बायोडाइवर्सिटी का प्रिजर्वेशन भी होना चाहिए और इकोनॉमिक मतलब जो मनी जनरेशन है वो भी यहाँ पर बेसिकली होना चाहिए। इसके अलावा अगर हम देखें जो होस्ट कम्युनिटीज़ हैं उनके सोशियो कल्चरल ऑथेंटिसिटी उसकी रेस्पेक्ट करनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप कहीं घूमने के लिए गए और वहाँ पर जो स्पेशली ट्राइब्स रह रही हैं या फिर लोग रह रहे हैं उनका रेस्पेक्ट भी आप नहीं करना जानते हैं। तो ये बेसिकली जो टूरिस्ट घूमने के लिए जा रहे हैं उनकी नज़र से जो है वो बेसिकली बताया जा रहा है। तो ये चीज़ें ध्यान में रखनी है। इसके अलावा वही तीन चीज़ें हो गई ना यहाँ पर, आप समझो इस चीज़ को कि एक तो इकोलॉजी हो गई ऊपर, सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस हो गई और सीधे सीधे इकोनॉमिक कंडीशंस यहाँ पर हो गई। तीनों चीज़ों को आपको रेस्पेक्ट करना है। अगर एक भी चीज़ की रेस्पेक्ट नहीं की तो समझ लो आपका टूरिज्म का जो मकसद है वो ख़त्म हो गया। ओके, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। आपको ये इंश्योर करना है कि जो सोशियो इकोनॉमिक एडवांटेजेस हैं सभी स्टेक होल्डर्स को मिलें और इनकम जनरेशन वहाँ पर हो, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ जो है वो मिलें, पॉवर्टी में रिडक्शन भी यहाँ पर होना चाहिए। देखो टूरिज़्म के बारे में मैंने आपको Kurukshetra Magazine पढ़ाई है पूरी की पूरी, लगभग एक घंटे कुछ मिनट की वो वीडियो थी, अभी दो तीन महीने पुरानी बात है। तो उसको अगर आप देख लोगे तो मैंने उसमें सब टूरिज़्म पॉलिसीज़ किस तरीके से चलती हैं ऑल इंडिया लेवल पर पढ़ाई हैं, तो इसको आपको इतना ही समझना है। इसके अलावा अगर हम बात करें टूरिज़्म इंडस्ट्री लद्दाख के अंदर काफ़ी अच्छी है क्योंकि वहाँ पर प्रिस्टाइन नेचुरल प्लेस आपको मिल जाएगा और रीज़न जो है वो सेंसिटिव इकोसिस्टम में पड़ता है और कल्चरल सेंसिटिविटीज़ भी वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हैं। एनवायरनमेंट को खतरा भी है क्योंकि वहाँ पर लोग जाते हैं तो बहुत सारा वेस्ट जनरेट यहाँ पर हो जाता है, ह्यूमन हेल्थ पर भी इम्पैक्ट पड़ता है और प्लेस की जो ब्यूटी है वो भी धीरे धीरे ख़राब हो जाती है। इसीलिए हमें एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन को रिड्यूस करना है, पोल्यूशन का जो रिस्क है वो कम करना है।
इसी के साथ आप यहाँ पर देखोगे वाइल्ड लाइफ का कंजर्वेशन ज़रूरी है, हाई एंड टूरिज़्म उसका पोटेंशियल तो उभारना ही है। इसका मतलब ये है कि हमें एक साइंटिफिक अंडरस्टैंडिंग और एफिशिएंट प्लानिंग के ज़रिए इस काम को यहाँ पर करना पड़ेगा। लद्दाख के अंदर बहुत सारे पास्चर्स हैं, बहुत सारे ग्रासलैंड्स यहाँ पर मौजूद हैं, कई सारी इथनिक कम्युनिटीज़ यहाँ पर मौजूद हैं जो कि एनिमल हस्बेंड्री से रिलेटेड प्रोड्यूसेस जो हैं उन पर ही डिपेंडेंट यहाँ पर हैं। तो इसका मतलब ये है कि जो पास्चर लैंड्स हैं या वहाँ पर जो एरियाज़ हैं वो कॉम्प्लेक्स एरियाज़ हैं जहाँ पर नेचुरल, सोशल और कल्चरल तीनों तरीके के लैंडस्केप्स यहाँ पर मिलते हैं। ओके, तो ये चीज़ें दिखाती हैं कि इसकी प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग अगर नहीं होगी तो उसका मैनेजमेंट भी आप उस तरीके से नहीं कर सकते। तो इसका मतलब ये है कि it is crucial to consider the sustainability prospects for the tourism growth in this region for the Ladakh landscape. तो इसका मतलब आपको लद्दाख के अंदर जो टूरिज़्म है उसका सस्टेनेबल प्रोस्पेक्ट उसको लेकर के चलना पड़ेगा। कई सारी सोशियो कल्चरल हेरिटेज हैं, कई सारे रिसोर्सेज हैं जो कि अपने आप में फाइनाइट हैं, उन सभी को थ्रेट जो है वो देखने के लिए मिलेगा, लेकिन उसको कम करना ही तो यहाँ पर मकसद है जिसको सस्टेनेबल टूरिज़्म के अंदर में लेकर के आया जाएगा। इनअप्रोप्रिएट तरीके से कोई काम नहीं होना चाहिए। Resource intensive hazardous constructions, poorly design roads, other related infrastructure, inadequate soil solid waste management, increased air pollution, declining water sources and loss of biological diversity. ये कुछ इम्पैक्ट हो सकते हैं अगर आपने टूरिज़्म को सस्टेनेबल तरीके से प्रमोट नहीं किया। ओवर टूरिज़्म आपने यहाँ पर देखा, मास टूरिज़्म अगर आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल गया तो तो ये जो तीजी चीज़ें हैं ये परेशानी खड़ी कर सकती हैं इस तरीके से। इसके लिए आपको सस्टेनेबल टूरिज़्म डेवलपमेंट की ज़रूरत है। बस इस आर्टिकल को आपको यहाँ पर ख़त्म कर देना है। इसको रोकने के लिए आप काफ़ी कुछ कर भी सकते हैं, जैसे आप देखो कि ज़्यादा से ज़्यादा जो ग्रीन हाउस गैसेज वातावरण में जा रही हैं उनको एब्जॉर्ब कर सकते हैं, कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन कर सकते हैं, एब्जॉर्ब कर सकते हैं मोर कार्बन जितनी की रिलीज़ की जाती है उससे ज़्यादा। इसके अलावा आप जो हैं वो यहाँ पर कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं high end eco lodges, eco environmental friendly lodge, hotels वगैरह सब बना सकते हैं। इलीगल पोचिंग जो है उसको ख़त्म कर सकते हैं, ओके, और बैलेंस बैठा सकते हैं सस्टेनेबिलिटी और प्रॉफिटेबिलिटी के बीच में। ओके, तो सस्टेनेबिलिटी वर्सेस प्रॉफिटेबिलिटी के बीच में यहाँ पर बैलेंस बना करके चलना पड़ेगा। तो ये चीज़ें आपको इतनी यहाँ पर याद रखनी है और इस तरीके से आपका आर्टिकल यहाँ पर ख़त्म होता है। इसके बाद आगे चलते हैं और लिखा हुआ है education and skilling specially Ladakh region के अंदर। अब ये जो लद्दाख सिविल सर्विसेज के हैं, Jammu and Kashmir civil services के हैं, वो लोग पढ़ें तो ज़्यादा बेहतर है। हम लोग देखते हुए चलते हैं कि आखिर क्या बात की गई है। लद्दाख की बात करें 2019 में यूनियन टेरिटरी के रूप में बना अपना एक प्रिस्टीन एनवायरनमेंट है, बहुत सारे नेचुरल रिसोर्सेज हैं, पॉपुलेशन उतनी ज़्यादा नहीं है लेकिन ठीक ठाक पॉपुलेशन आपको यहाँ पर मिल जाएगी। ओके, एरिया के हिसाब से पॉपुलेशन भी सही है। आप यहाँ पर देखोगे तो यूथ तो एक इंपॉर्टेंट रोल रोल प्ले ही करता है, किसी भी कंट्री का हो चाहे किसी भी स्टेट का हो, वहाँ पर यूथ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। लद्दाख के अगर अंदर देखें तो अट्ठारह से तेईस साल की उम्र के जो लोग हैं वो लगभग छत्तीस हज़ार पाँच सौ अट्ठासी के करीब लोग यहाँ पर हैं। इसमें आप देखोगे कि लगभग रुको इसको और तरीके से समझाते हैं, ठीक है। तो इतने लोग जो हैं वो आपको इस एज ग्रुप में मिल जाएंगे। लेकिन अगर आप देखें तो लद्दाख की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, कॉलेजेस हैं, उसमें सिर्फ और सिर्फ 3,938 लोग ही यहाँ पर जो हैं वो एनरोल हैं। हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में काफ़ी ज़्यादा एनरोलमेंट देखने के लिए नहीं मिल रहा है, तो ये भी एक चुनौती जो है वो यहाँ पर बन जा रही है। इसके अलावा देखो यहाँ पर देखो अगर आप डेमोग्राफिक डिविडेंड को अगर आपको हार्नेस करना है या टैप करना है तो आपको कुछ पॉलिसीज़ इस तरीके की लानी पड़ेंगी, ज़्यादा से ज़्यादा जॉब क्रिएशन करना पड़ेगा, लोगों का एनरोलमेंट यहाँ पर बढ़ाना पड़ेगा, गवर्नमेंट जॉब्स दो या टूरिज्म रिलेटेड जो स्किल्स है वो उनको प्रोवाइड करो, बट कुछ तो प्रोवाइड करना पड़ेगा। इसके लिए काफ़ी सारे काम स्पेशली लद्दाख के द्वारा यहाँ पर किए जा रहे हैं। तो लद्दाख के अंदर अगर हम बात करें तो यूनिवर्सिटी ऑफ लद्दाख बनी 2019 के अंदर, और इसमें जो पहले छः कॉलेज थे उनको मिला करके यूनिवर्सिटी ऑफ लद्दाख जो है वो बनाया गया। इसमें काफ़ी सारे डिपार्टमेंट्स हैं, काफ़ी जो कोर्सेज़ हैं यहाँ पर चलते हैं, और इन्होंने कई सारे और डिपार्टमेंट के साथ में भी टाई अप किया हुआ है। जैसे जैसे अगर आप देखोगे कि कई सारे एमओयू यहाँ पर इन्होंने किए हुए हैं यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के साथ, Danish consortium for academic craftsmanship के साथ। इसके अलावा आप देखोगे यहाँ पर है Wadia institute of Himalayan geology के साथ, नेशनल फोरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी के साथ, इन सब के साथ जो हैं वो अलग अलग क्षेत्र में एमओयू जो हैं वो यहाँ पर साइन किए हुए हैं, ताकि वहाँ पर जो एजुकेशन का इंफ्रास्ट्रक्चर है वो यहाँ पर बेहतर हो सके। ओके, तो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को बेहतर करने के लिए कई सारे फैकल्टी डेवलपमेंट प्रोग्राम्स भी यहाँ पर चलाए गए हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर यहाँ पर किया जा रहा है लगातार, स्पेशली नुब्रा और जास्कर रीजन के अंदर में, जहाँ पर हायर हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट जो है वो यहाँ पर बन रहे हैं, उन सब चीज़ों में इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर किया जा रहा है। इसके अलावा कई सारे गर्ल्स हॉस्टल वगैरह बनाए जा रहे हैं, कितने रुपए कितने दिए जा रहे हैं ये सब हमें जानने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा लद्दाख जो है वो डिसेबल स्टूडेंट्स के लिए भी काफ़ी कुछ कर रहा है। दो हज़ार बाईस तेईस जो ईयर है has been declared by the administration as the year of persons with disability. आप देख सकते हो कि लद्दाख के द्वारा इस पर्टिकुलर ईयर को year of persons with disability भी यहाँ पर जो है वो एक्सेप्ट किया गया है। इसके अलावा अगर हम देखें तो पास्ट दो ईयर्स में एनरोलमेंट भी यहाँ पर बढ़ा है धीरे धीरे, और गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट कॉलेज कारगिल की ब्रांच भी 2022 में संकू में यहाँ पर खोली है, और इसमें काफ़ी एनरोलमेंट जो है वो देखने के लिए मिला। जहाँ मैं कट लगा दूँ वो मतलब है कि आपको एज ए UPSC एस्पिरेंट उसको नहीं पढ़ना है। इसके अलावा एक सिंधु सेंट्रल यूनिवर्सिटी भी यहाँ पर अनाउंस की गई थी प्राइम मिनिस्टर जी के द्वारा लोकसभा में 2021 में, तो जस्ट इतना पॉइंट आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। इसके अलावा स्कॉलरशिप्स दी जाती हैं class X, class twelfth, okay, NEET वगैरह सबके लिए यहाँ पर स्कॉलरशिप्स दी जाती हैं। इसके अलावा लद्दाख की एक स्कीम चलती है that is called Rewa scheme, और इसमें जो सिविल सर्विसेज हैं या इंजीनियरिंग एग्जाम का जो प्री अगर किसी ने क्वालिफाई किया है तो उसको जो स्कॉलरशिप है वो यहाँ पर दी जाती है ताकि वो आगे मेंस की तैयारी कर सके। डेढ़ लाख रुपए की स्कॉलरशिप जो है वो बेसिकली यहाँ पर दी जाती है, फिर फाइनेंशियल असिस्टेंस कह सकते हो, ताकि मेंस के एग्जाम में जो है वो बच्चा अच्छे से अपेयर हो सके।
ये स्कीम पूरे इंडिया में लागू होनी चाहिए, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट स्कीम है। कुछ ही राज्यों में है, बिहार ने भी इस चीज़ को अनाउंस किया है, लेकिन उत्तर प्रदेश जैसे बड़े राज्यों में अभी भी ये जो है वो नहीं है। इसके अलावा अगर हम देखें तो बहुत सारी जो मिनिस्ट्रीज़ हैं like ministry of minority affairs हैं, वो भी आपकी पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम बहुत सारे बच्चों को यहाँ पर देती हैं। आपको यहाँ पर ध्यान नहीं रखना कितने लोगों को देती हैं, बट हाँ इस तरीके की चीज़ें चलती हैं। इसके अलावा आई आई टीज़ हैं, बड़े बड़े और इंस्टीट्यूशंस हैं, एम टेक वगैरह जो सब उपलब्ध कराते हैं, उसमें भी एनरोलमेंट जो है वो लगातार बढ़ रहा है। मैंने बताया किस तरीके से एम ओ यू के ज़रिए चीज़ें चल रही हैं, तो थोड़ा सा देखते हुए चलो कि क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना। इसके अलावा लद्दाख में जो दो इन आई टी आईज़ जो है वो भी यहाँ पर हैं। ओके, इसके अलावा पॉलिटेक्निक कॉलेज तो यहाँ पर हैं ही। आई टी आईज़ के अंदर आप देखो ट्रेनिंग दी जाती है, इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग स्पेशली। तो जस्ट इतना पॉइंट याद रखो, अलग अलग क्षेत्र के अंदर ये क्षेत्र यहाँ पर दिए गए हैं, किन किन क्षेत्रों के अंदर ये सब दिया जाता है। तो ये किस लिए है, क्योंकि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को सक्सेसफुल बनाना है और उसके अंदर वोकेशनल ट्रेनिंग की बात की गई है। तो वोकेशनल ट्रेनिंग जो है वो बेसिकली आई टी आईज़ के द्वारा यहाँ पर दी जाती है और ये चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। बाकी आपको ये सब कुछ भी नहीं पढ़ना। ओके, इसके अलावा अगर आप देखोगे तो हाँ, हॉर्टिकल्चर है, फ्लोरिकल्चर है, इसमें भी नए नए एवेन्यूज़ जो हैं वो यहाँ पर आते चले जा रहे हैं, तो उनके बारे में भी लोगों को सिखाया जाता है ताकि स्किल्ड मैन पावर यहाँ पर क्रिएट हो सके। इसके अलावा जैसा कि नेशनल लेवल पर चलता है नेशनल स्किल इंडिया मिशन, ऐसा ही लद्दाख ने स्पेशली चलाया है लद्दाख स्किल डेवलपमेंट मिशन 2021 में, और नाम से स्पष्ट है कि स्किल को डेवलप यहाँ पर किया जाएगा और ये सब काम भी आपका प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के अंदर में ही यहाँ पर चल रहा है। और फिर लद्दाख के अंदर जो कौशल मेला उसका भी आयोजन किया जाता है, अप्रेंटिसशिप मेला है, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट फेयर है, ये भी ऑर्गेनाइज यहाँ पर किए जाते हैं। ओके, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर मिलेंगी। फिर ये जो है वो आपका film and television institute of India है, उसके साथ में भी पार्टनरशिप करते हैं, क्योंकि वहाँ पर फिल्म टूरिज़्म जो है वो भी यहाँ पर बढ़ा है, तो फिल्म टूरिज़्म को बढ़ावा देने के लिए स्पेशली ये सब काम यहाँ पर किया जाता है। और एक्सपर्टीज़ जो है वो एफ टी आई आई को ज्वाइन करे उसके लिए भी यहाँ पर वर्क किए जाते हैं। जो लोग हैं उनको शॉर्ट टर्म ट्रेनिंग दी जाती है, कैसे आप हेयर ड्रेसर बन सकते हैं, स्टाइलिस्ट बन सकते हैं। वहाँ पर लोग आएंगे, उनको लोकल लेवल के जो हैं वो वो चाहिए लोग, ताकि लोकल एनवायरनमेंट में ढल सकें वो, तो उसको सब प्रोवाइड कराने के लिए ट्रेनिंग जो है वो यहाँ पर सब दी जाती है। अप्रेंटिसशिप भी यहाँ पर चल रही है और इसको जानने की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। इसके अलावा आप देखोगे कि आई टी आईज़ के बारे में तो बताया, और इसके अलावा या यहाँ पर एजुकेशन के बारे में है वही सब बातें हैं, इतना डिटेल में नहीं जा सकते। UPSC में हमारे पास और भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। ओके, तो ये आर्टिकल आपका यहाँ पर जो है वो बेसिकली बंद करते हैं। बाकी खादी विलेज कमीशन है, सब अलग-अलग कुछ ना कुछ करना है, जैसे ब्रांड लद्दाख के नाम से इन्होंने पश्मीना जो वीवर्स हैं उनके लिए कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम्स भी यहाँ पर लॉन्च किया है। इसको और डिटेल में अभी आगे शायद आएगा तो कवर करेंगे। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। इसके बाद आगे चलते हैं और यहाँ पर लिखा हुआ है ब्रिजिंग द डिजिटल डिवाइड और ई लर्निंग की बात कर रहे हैं। आपको पता है डिजिटल डिवाइड का मतलब होता है, एक तो मतलब होता है कि अर्बन एरिया और रूरल एरिया के जो लोग हैं उनके बीच में, अ, बेसिकली अर्बन एरिया में ज़्यादा लोगों के पास डिजिटल सुविधाएं हैं, रूरल एरिया में नहीं है। तो एक डिवाइड तो ये हो गया। दूसरा डिवाइड आपका ये होता है कि कंट्री के कुछ रिमोट एरियाज़ हैं और कुछ एडवांस मेट्रोपॉलिटन एरियाज़ हैं, उनके बीच में डिवाइड हो गया। तीसरी चीज़ जो है वो डिजिटल डिवाइड की ये होती है कि जो वुमेन है उनके पास डिजिटल सुविधाएं कम हैं कंपेयर टू द मैन, तो एक डिजिटल डिवाइड जो है वो बेसिकली यहाँ पर ये हो गया। तीन तरीके के डिजिटल डिवाइड हो गए। वहाँ यहाँ पर जो हम बेसिकली बात कर रहे हैं इस ऊपर वाले की बात कर रहे हैं, और अभी लद्दाख के अंदर इतना ज़्यादा डिजिटल हुआ नहीं था। ओके, जब 2019 में हमने ये ड्यूटी बनाया उसके बाद से ये चीज़ें बढ़नी शुरू हुई। लद्दाख की कंडीशन देख सकते हो, लद्दाख और जम्मू एंड कश्मीर बेसिकली इन सबको जो है वो 200 एजुकेशनल जोन्स के अंदर में बांटा गया है। कई सारे अपर प्राइमरी स्कूल हैं, कई सारे प्राइमरी स्कूल हैं, कई सारे और भी इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे। आपको इनको पढ़ने की कतई भी ज़रूरत यहाँ पर नहीं है। इसके अलावा अगर हम बात करें जो चिल्ड्रन हैं वो पेंडेमिक के दौरान भी स्कूल एजुकेशन को लेते रहें, तो एक प्रोजेक्ट चलाया गया that is called directorate of school education Jammu home classes. तो इसमें होम क्लासेस जो है वो यहाँ पर चलाई गई गूगल फॉर्म के जरिए, WhatsApp, Telegram, Google Meet, Facebook वगैरह के जरिए इस काम को चलाया गया। इस प्रोग्राम को कहा गया डीएसी जम्मू होम क्लास और इस पर एक यूट्यूब चैनल भी शुरू किया गया ताकि बच्चे घर बैठ करके इसको पढ़ सकें। पूरे इंडिया में हुआ, लद्दाख की बात हो रही है तो लद्दाख ने भी इस काम को यहाँ पर किया। ओके, तो ये चीज़ें यहाँ पर याद रखना। इसके अलावा कोविड नाइन्टीन के दौरान इन्होंने एक सरल एंड्रॉयड ऐप भी यहाँ पर लॉन्च किया जिसका नाम है student accessible resource and learning application. Okay, IT wing ने इसको यहाँ पर डेवलप किया था और इसके अंदर आप देखोगे कि बहुत सारे जो एजुकेशनल पोर्टल हैं स्पेशली सेंट्रल गवर्नमेंट के कॉल्ड दीक्षा है, ई पाठशाला, स्वयं, ई विद्याधन, स्वयं प्रभा, इन सबको एक ही जगह पर उपलब्ध कराया गया। ओके, ताकि बच्चों को सिर्फ एक ही ऐप डाउनलोड यहाँ पर करना पड़े और उसके ज़रिए उनको मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो यहाँ पर मिल जाए। गूगल प्ले से इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा स्कूल ट्रैकिंग और मॉनिटरिंग सिस्टम भी लॉन्च किया है that is called Aadhaarshila. Aadhaarshila क्या है तो लद्दाख के अंदर एक वेब बेस्ड सिस्टम है जो कि directorate of school education Jammu के द्वारा यहाँ पर डेवलप किया गया। ये आप देखोगे कि टीचर स्टूडेंट रेडियो है या फिर अलग अलग और चीज़ें हैं वो उपलब्ध कराते हैं, आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इससे बड़े बड़े जो ऐप्स हैं वो हमें पढ़ने पड़ेंगे क्योंकि हम UPSC का एग्ज़ाम देने वाले हैं। इसके अलावा समाधान ऐप यहाँ पर ऑनलाइन ग्रीवियंस रेड्रेसल सिस्टम के रूप में लॉन्च किया गया ट्रांसपेरेंसी और डिलीवरी मैकेनिज्म को बेहतर करने के लिए। तो ये सब चीज़ जो है वो आपको यहाँ पर मिलेंगी। इसके अलावा Jammu and Kashmir education hub के नाम से एक वेब बेस्ड सिस्टम जो है उसको भी यहाँ पर तैयार किया गया। डिटेल में जाने की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके अलावा ई ऑफिस वगैरह भी सेटअप किए गए। आपको डायरेक्टरेट ऑफ स्कूल एजुकेशन से कुछ जानकारी लेनी है तो आ, आ, आप इलेक्ट्रॉनिक मीन्स के ज़रिए ले सकते हो, आपको ऑफिस जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ओके, ये सब चीज़ें हैं। तो इसके अलावा digital Jammu and Kashmir week भी यहाँ पर सेलिब्रेट किया गया। ये सब चीज़ें जो हैं वो आपको ज़्यादा याद नहीं रखनी, that is sufficient. और इस तरीके से आपका जो आर्टिकल है वो यहाँ पर कंप्लीट होता है। अगर आपको ऐसा लगता है कि इसमें से कोई भी क्वेश्चन प्रीलिम्स में, इस पर्टिकुलर आर्टिकल से प्रीलिम्स में या मेंस में UPSC के अंदर निकलेगा तो आप बिल्कुल गलत सोच रहे हैं। UPSC वो क्वेश्चन पूछता है जो नेशनल इंपॉर्टेंस के हों, और ये जो चीज़ें हैं वो स्टेट के एक पर्टिकुलर इंपॉर्टेंस की यहाँ पर बन जाती हैं। तो इन पोर्टल्स को रटने की कोशिश ना करें, अगर इंपॉर्टेंट होते तो मैं इनको बहुत ज़्यादा डिटेल में कवर करा चुका होता। चलिए आगे चलते हैं बिना टाइम वेस्ट किए और बात करते हैं आगे एमएसएमई और आर्टिजान्स जो यहाँ पर मौजूद हैं उनके लिए क्या-क्या किया जा रहा है। इस पर्टिकुलर आर्टिकल में काफ़ी सारी नेशनल लेवल की स्कीम्स जो हैं वो कवर की गई हैं, तो डिटेल में देखेंगे, ज़्यादा अगर स्टेट लेवल की न्यूज़ आएगी तो उसको छोड़ दिया जाएगा। ओके, वो सिर्फ जम्मू एंड कश्मीर के सिविल सर्विसेज छात्रों के लिए हैं या फिर लद्दाख के। ओके, तो ये चीज़ें आपको मिल जाएंगी। आपको पता है कि कश्मीर काफ़ी फेमस है, वहाँ पर काफ़ी सारे कारपेट्स हैं, सिल्क वर्क होता है, शॉल्स बनते हैं, बास्केटरी है, पोट्री है, ओके, कॉपर के हैं या फिर सिल्वर वेयर हैं, और भी चीज़ें हैं, वॉलनट वुड्स वगैरह आपको यहाँ पर मिलती रहेंगी। इसका मतलब ये है कि एक अच्छी खासी इंडस्ट्रीज़ जो है वो मैन्युफैक्चरिंग क्षेत्र के अंदर में यहाँ पर कवर की जा सकती है। लगभग तीन लाख चार चालीस हज़ार के करीब आर्टिजान्स जो हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं, जिनको कॉटेज हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री डायरेक्ट और इनडायरेक्ट आपका बेनिफिट एम्प्लॉयमेंट यहाँ पर उपलब्ध कराती है। इसका मतलब ये है कि इसमें कोऑपरेशन की ज़रूरत है और उसी कोऑपरेशन को बढ़ावा देने के लिए जर्मनी के साथ मिलकर के एक नया प्लान यहाँ पर लॉन्च किया गया था ग्लोबल कोऑपरेशन को बढ़ावा देने के लिए, जिसमें कश्मीरी जो हैंडीक्राफ्ट हैं उस पर बिगेस्ट फोकस यहाँ पर किया जाएगा। ओके, कश्मीरी हैंडीक्राफ्ट की यूरोप में काफ़ी डिमांड रहती है। ओके, और इसी क्योंकि क्लाइमेट लगभग सेम सा ही है, तो इसीलिए आपका देखोगे कि जर्मनी के साथ ये टाई अप करके हम यूरोप के अंदर जो है वो एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने की बात यहाँ पर कर रहे हैं। कश्मीर की ट्रेडिशनल हैंडलूम की बात करें तो सेंचुरीज से हैंडलूम वीविंग का काम वहाँ पर चल रहा है और अक्रॉस द वर्ल्ड ये जो आ, आ, कश्मीर का सामान है ये काफ़ी ज़्यादा फेमस यहाँ पर है। इसके अलावा अगर हम देखें तो यहाँ पर रॉ मटेरियल्स भी काफ़ी ज़्यादा मिलते हैं, लाइक पश्मीना के लिए सिल्क वगैरह यहाँ पर मिल जाएगी, वूल मिल जाएगी। ओके, तो ये जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं और ये ट्रेडिशनल हैंडलूम इंडस्ट्री में इन रॉ मटेरियल का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल होता है और रॉ मटेरियल से ही काफ़ी भारी मात्रा में एम्प्लॉयमेंट भी आता है। तो फिनिश्ड प्रोडक्ट से एम्प्लॉयमेंट हो गया, एक आपका रॉ मटेरियल से भी एम्प्लॉयमेंट यहाँ पर मिलता है। इसके अलावा आर्टिकल 370 यहाँ पर जब से हटाया गया है तो गवर्नमेंट ने लगभग 456 के करीब एमओयू साइन किए हैं ताकि जम्मू एंड कश्मीर में इस पर्टिकुलर सेक्टर में इन्वेस्टमेंट को यहाँ पर बढ़ाया जा सके। अगर हम जम्मू एंड कश्मीर के अंदर एमएसएमई की बात करें तो मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस एक्टिविटीज़ में स्पेशली एमएसएमईज जो हैं वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। जैसे अगर मैन्युफैक्चरिंग की बात करें तो फूड प्रोसेसिंग सेक्टर अच्छा है, steel fabrication, packaging, water, cardboard manufacturing है, ये सब आपको मैन्युफैक्चरिंग के अंदर में मिल जाएंगे। और जम्मू एंड कश्मीर के अंदर में आप देखोगे कि ये सारी जो सर्विसेज हैं वो भी यहाँ पर उपलब्ध कराई जाती हैं, टूरिज्म, टूर, ट्रैवल से ज़्यादा रिलेटेड सर्विसेज यहाँ पर हो जाती हैं। तो इन सब चीज़ों पर यहाँ पर फोकस जो है वो चलता रहता है और इन्हीं सब चीज़ों के डेवलपमेंट के लिए, इंडस्ट्रियल एस्टेट के डेवलपमेंट के लिए वैली के अंदर में आपका एक प्रोग्राम चलाया गया था that is called MSME CDP, that is called cluster development programme. और ये प्रोग्राम मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई ने चलाया, तो नेशनल लेवल पर चलाया गया है और वैली के अंदर चलाया गया है, इसलिए आपको इस प्रोग्राम को याद रखना है। ओके, क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम यहाँ पर चलाया गया है।
पैसे कितने दिए गए, नॉट इंपॉर्टेंट, ओके। और इसमें आप देखो कि करंटली टू इंडस्ट्रियल एस्टेट जो हैं वो यहाँ पर डेवलप किए जा रहे हैं और ये चीज़ें आपको याद रखनी है। एक तो आपका उधमपुर डिस्ट्रिक्ट में है और largest industrial estate Jammu and Kashmir का वो पुलवामा में बन रहा है। तो ये जस्ट याद रख लो, वैसे ये भी इतनी ज़्यादा सिग्निफिकेंस की चीज़ें नहीं है, बट ठीक है, नेशनल लेवल पर है तो याद रखना। इसके अलावा एक और स्कीम आती है मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई की, दैट इज कॉल्ड स्फूर्ति, और इसमें आपको मिल जाएगा scheme of fund for regeneration of traditional industries. जो ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज़ होती हैं जैसे पोल्ट्री वगैरह है, आर्टिजन्स हो गया, हैंडवर्क हो गया, ओके, उन सब के लिए भी यहाँ पर आप देखो कि दो क्लस्टर जो हैं वो तैयार किए जा रहे हैं बड़गांव और अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट के अंदर में। एमएसएमई मिनिस्ट्री इनोवेशन को सपोर्ट करेगी और इंक्यूबेशन सेंटर भी एनआईटी श्रीनगर के अंदर में इस स्कीम के जरिए जो है वो लेकर के आया जाएगा, ये चीज़ याद रखनी है। इसके अलावा आपका नेशनल लेवल पर Khadi and Vikas industries commission तो है ही, उसका Jammu and Kashmir Khadi and village industrial board, okay, उसके अंदर में जो वर्क करता है, ये बेसिकली जो के वी आई सी का सपना है उसको जम्मू एंड कश्मीर में लागू करने का काम यहाँ पर करेगा। जितने भी micro and village industrial sector हैं उनमें एंटरप्रेन्योरशिप और इनोवेशन की कल्चर को बढ़ावा देने का काम ये करेगा। बाकी इसके अंदर में डिटेल में आपको बिल्कुल भी नहीं जाना। ये सब इमेजेस बीच बीच में देखते रहना किस तरीके के सब कारपेट्स वगैरह जो हैं यहाँ पर तैयार किए जाते हैं। इसके अलावा पीएम एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम पूरे इंडिया में यहाँ पर चल रहा है, तो जम्मू एंड कश्मीर में भी अब यहाँ पर चलेगा। सेक्टर स्कीम है और अगर आप यहाँ पर देखें तो रीजन के अंदर के वी आई सी के द्वारा यहाँ पर चलाई जाती है और गवर्नमेंट सब्सिडी वगैरह सब प्रोग्राम्स इसके अंदर हैं। बेनिफिशियरी जो हैं उनके बैंक अकाउंट्स वगैरह में सब एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जो है वो यहाँ पर किया जाता है। डीबीटी वगैरह के जरिए ये सब काम होता है। एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के बारे में बेसिकली काफ़ी साल हो गए पढ़ते हुए, उसको आपको रट जाना चाहिए। इसके अलावा एमएसएमई की इंडस्ट्रीज़ के बारे में दिया गया है कंबाइंडली रूप से। एक है आपकी M S E cluster development programme जो कि मैंने आपको यहाँ पर बताई, क्लस्टर वगैरह बना करके technological skill, quality, market access वगैरह यहाँ पर उपलब्ध कराते हैं। तो आपको जस्ट याद रखना है कि क्लस्टर डेवलपमेंट अप्रोच है। इसके बाद दूसरी आ जाती है that is called E S D P entrepreneurship skill development programme. जो यंग लोग हैं, S C S T women हो सकते हैं, फिजिकली हैंडीकैप्ड हो सकते हैं, एक्स सर्विसमैन हो सकते हैं, बी पी एल हो सकते हैं, ओके, उन सभी को जो है वो आपका एक करियर ऑप्शन देने के लिए, उनको मोटिवेट करने के लिए स्किल डेवलपमेंट उनके अंदर में यहाँ पर किया जाता है। ये इसके इंप्लीमेंटेशन वगैरह के बारे में दिया गया है, मुझे नहीं लगता आपको इसको पढ़ने की ज़रूरत यहाँ पर किसी भी तरीके से है। उसके अलावा आ जाता है B P M S procurement and marketing support scheme. आप देखो कई सारे आर्टिजन्स वगैरह होंगे, कई सारे फार्मर्स होंगे जो सैफरॉन कल्टीवेशन करते हैं, लेवेंडर कल्टीवेशन करते हैं, उन सभी को मार्केट एक्सेस कराने के लिए, मार्केटेबिलिटी उपलब्ध कराने के लिए ये सब यहाँ पर काम किया गया है। न्यू मार्केट एक्सेस इनिशिएटिव है, create awareness and educate the M S M E, M S M E को एजुकेट करेंगे और लोगों को अवेयर करेंगे कि नेशनल लेवल पर e marketing services like G E M portal चला हुआ है, ई नाम पोर्टल चला हुआ है, वेयर हाउसिंग रिसीप्ट पोर्टल चला हुआ है, उस सब के बारे में ये सब बताया जाएगा। इसके अलावा मिनिस्ट्री की एक और स्कीम आ जाती है एमएसएमई के से रिलेटेड, ये है आपकी sustainable certification scheme, very very important, कई बार पढ़ाया भी है। जेड ई डी कहते हैं इसको, यानी zero defect and zero effect. Okay, तो अब देखो कश्मीर के अंदर काफ़ी सारे प्रोडक्ट बनेंगे, लेट से कारपेट यहाँ पर बन रहा है, तो कारपेट को अगर हम एक टैग दे दें कि this is a M S M E Z E D certification, okay, इसको मिल चुका मान लो, तो इसका मतलब ये है कि इस प्रोडक्ट में किसी भी तरीके का डिफेक्ट देखने के लिए नहीं मिलेगा और इसके किसी भी तरीके के हार्मफुल इफेक्ट जो हैं वो भी यहाँ पर नहीं मिलेंगे। तो लोग इसको खरीदेंगे कि नहीं खरीदेंगे? बिल्कुल खरीदेंगे। तो ये एक सर्टिफिकेशन हो गया जो कि इसकी क्वालिटी एश्योरेंस को देता है, प्रोडक्ट की क्वालिटी को यहाँ पर दिखाता है, स्पेशली मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के अंदर कि इस टेक्नोलॉजी में आ, मतलब इसको बनाने में लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का यूज़ होता है और एनवायरनमेंट को इसके इफेक्ट भी काफ़ी कम देखने के लिए मिलते हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट स्कीम यहाँ पर हो गई, zero defect and zero effect, और ये जो है वो एनवायरनमेंट पर भी मिनिमम इम्पैक्ट के चलते इस सर्टिफिकेशन को लॉन्च किया गया था। ओके, अब यहाँ पर आप देखो कि जम्मू एंड कश्मीर की कितनी यूनिट्स कितनी इसके अंदर मार्क कर दी गई, नॉट इंपॉर्टेंट। उसके बाद बात करें Udyam registration portal, very very important portal, और ये पोर्टल जो है एक सिस्टम के रूप में यहाँ पर ओपन किया गया था। इसमें जो एमएसएमई है उनको इस पर्टिकुलर पोर्टल पर रजिस्टर करना होता है और जब तक आप रजिस्टर नहीं करेंगे आपको बेनिफिट्स जो हैं, जो बेनिफिट्स एमएसएमई को मिलते हैं लाइक टैक्स हॉलीडेज़ वगैरह हैं, वो सब आपको नहीं मिलते हैं। तो जम्मू एंड कश्मीर की काफ़ी सारे जो रजिस्ट्रेशन आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे, नॉट इंपॉर्टेंट, पढ़ना नहीं है। ओके, उसके अलावा technology centre at Samba, Samba के अंदर टेक्नोलॉजी सेंटर भी बन रहा है इंडस्ट्रियल एस्टेट के रूप में। ओके, और ये Jammu and Kashmir civil services छात्रों के लिए ही हैं, आपको एज अ UPSC एस्पिरेंट इसको नहीं जानना। इसके अलावा अगर हम बात करें लेह लद्दाख के अंदर national S C S T hub भी बन रहा है, शेड्यूल्ड कास्ट और scheduled tribe hub national level पर जो स्कीम यहाँ पर चली हुई है मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई की। ओके, याद रखना नेशनल लेवल की स्कीम है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च की थी 2016 में, प्राइम मिनिस्टर के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। स्कीम का मकसद ये है कि जितने भी एससी और एसटी कैटेगरी के एंटरप्रेन्योरशिप हैं उनको प्रमोट करना है, उनमें एंटरप्रेन्योरशिप की जो कल्चर है उसको यहाँ पर बढ़ाना है। तो एससी और एसटी के लोग जो कि इकोनॉमिक सेक्शन में आगे आना चाहते हैं, लेकिन आप देखो मार्केट कॉम्पिटिटिवनेस की वजह से या किसी और लाइक सीड कैपिटल ना हो उसकी वजह से पीछे रह गए हैं, तो फिर आप यहाँ पर इनको सपोर्ट जो है वो करेंगे। स्कीम जो है वो इनको एम्पावर करती है S C S T population को कि वो पब्लिक प्रोक्योरमेंट प्रोसेस के अंदर में पार्टिसिपेट करें। और ये भी कहा गया है कि जितना भी पब्लिक प्रोक्योरमेंट होगा, पब्लिक प्रोक्योरमेंट मतलब जितनी भी गवर्नमेंट एजेंसीज प्रोक्योर करेंगी, लाइक कुर्सी है, टेबल है, रजिस्टर है, ये सब चीज़ें प्रोक्योर किया जाता है, तो ये सब प्रोक्योर करने में चार परसेंट प्रोक्योरमेंट जो है वो इन S C S T community से यहाँ पर होना चाहिए। कोई भी मिनिस्ट्री हो, department of C P S E हो, यानी सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज हो, अगर वो प्रोक्योरमेंट करना चाहती हैं तो चार परसेंट जो है वो यहाँ एस सी एस टी से होना चाहिए। ऐसा ही टारगेट वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ाने के लिए भी रखा गया है। ओके, तो ये चीज़ आपको यहाँ पर याद रखनी है। बाकी फिर ये देखो एन एस एस एच है, यही एस सी एस टी वाला जो ये आपका हब है, ये कई सारे और स्टेक होल्डर्स के साथ कंसल्टेशन वगैरह भी करते हैं, कैपेसिटी बिल्डिंग बढ़ाने के लिए, मार्केट लिंकेजेस उपलब्ध कराने के लिए ये सब चीज़ें मिल जाएंगी। तो ये कुछ पॉइंट जो हैं वो आपको यहाँ पर याद रखने हैं। इसके अलावा horticulture, handloom, handicraft, biotechnology, tourism, information technology के अंदर में भी इसी तरीके के इंटर लिंकेजेस आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। ओके, तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। इसके अलावा ये बुक रिव्यू यहाँ पर आपको मिल जाएगा और yojana Magazine जो नवंबर की आएगी वो इंडिया मैरीटाइम के ऊपर आएगी और ये काफ़ी खूबसूरत मैगजीन यहाँ पर जो है वो बेसिकली होगी। ओके, ये देख सकते हो। आगे चलें तो यहाँ पर आपको मिलेगा, लिखा हुआ है blooming business of lavender, lavender cultivation के बारे में बताया गया है और लेवेंडर से रिलेटेड जो एरोमा मिशन है बेसिकली उसके बारे में हमें जानना है, क्योंकि वो एक मिशन है जो कि नेशनल लेवल पर चलता है but special focus Jammu and Kashmir पर है। ओके, इसको पर्पल रेवोल्यूशन भी कहा जाता है। ओके, और देखते हैं कि आखिर इसके अंदर बात यहाँ पर क्या की गई है। अच्छा, जहाँ प्राइस वगैरह की बात होगी इग्नोर मारेंगे, जितना पढ़ना है उतना ज़रूरी हो जाएगा। ओके, तो इसको यहाँ पर बेसिकली ट्रू लेवेंडर के रूप में जाना जाता है। इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ दी गई हैं, लाइक ये स्मॉल होता है, non hardy perennial evergreen shrub होता है और कमर्शियली जो है वो दुनिया के कई हिस्सों में इसको कल्टीवेट भी किया जाता है। इसको स्पेशली ऑयल के लिए यहाँ पर निकाला जाता है और ऑयल में ये आप देखो as a essential oil use होता है। कभी कभी ड्राई फ्लावर जो हैं उनका भी इस्तेमाल यहाँ पर किया जाता है। ओके, तो ये जो है वो आप देखोगे कि लेवेंडर जो है ये पर्पल रंग के होते हैं, इसीलिए इसको बढ़ाने के लिए जो रेवोल्यूशन चलाया गया उसको पर्पल रेवोल्यूशन यहाँ पर कहा जाता है। और पर्पल रेवोल्यूशन के ज़रिए इसके कल्टीवेशन और इसके एरिया को बढ़ाएंगे, साथ ही फार्मर्स की इनकम भी यहाँ पर डबल करी जाएगी। ओके, अब ये चीज़ ज़्यादा से ज़्यादा प्रोड्यूस होगी तो इसका जो बेनिफिट है वो इंडस्ट्रीज़ को भी मिलेगा जो परफ्यूम्स डेवलप करती हैं। ओके, परफ्यूम इंडस्ट्री में इसका काफ़ी इस्तेमाल होता है, कुछ जगह पर मेडिसिन प्रॉपर्टीज़ में भी इसका इस्तेमाल यहाँ पर होता है। तो लेवेंडर के बारे में इतना आपको यहाँ पर पता होना चाहिए था। ओके, इसके अलावा बात करें तो सी एस आई आर के अंदर में एक इंस्टीट्यूट है that is called Indian Institute of Integrative Medicine, जो कि जम्मू में बेस्ड यहाँ पर है। वो कई सारे साइंटिफिक इंटरवेंशन ले रहा है कि कैसे इसकी कल्टीवेशन को बढ़ाया जा सके। इन्होंने एक नई वैरायटी डेवलप की एग्रो टेक्नोलॉजी का यूज़ करके, that is called R R L twelve, और इस वैरायटी से रेनफेड रीजन्स के अंदर में इसका कल्टीवेशन यहाँ पर बढ़ा, टेम्परेट रीजन्स के अंदर में इसको उगाया जाना शुरू किया गया और जम्मू डिवीज़न के अंदर इसका प्रोडक्शन जो है वो भी यहाँ पर बढ़ा। तो जस्ट एक नाम यहाँ पर दिया गया है, उसको आपको याद रखना है। ओके, तो ये चीज़ें हैं। अब ये जो मिशन है इसका नाम अरोमा मिशन भी है। Okay, aroma mission C S I R के अंदर में यहाँ पर चलता है और इस मिशन के अंदर में पर्टिकुलरली जो फार्मर्स हैं उनको उत्तम तरीके की टेक्नोलॉजी उपलब्ध करानी है ताकि लेवेंडर की कल्टीवेशन बढ़े। टेक्नोलॉजी में सिर्फ मशीनरी नहीं आ जाती, सीड भी आ जाते हैं। ऐसे सीड उपलब्ध कराने हैं जो कि उस पर्टिकुलर वातावरण के अंदर में उग सकें। जैसे सी एस आई आर का ये जो आई I am Jammu में आपका इंस्टीट्यूट है, ये बहुत सारे फार्मर्स को लेवेंडर के सीड डिस्ट्रीब्यूट करता है। इन सभी डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर में इस सीड्स को डिस्ट्रीब्यूट यहाँ पर किया गया है। ये इनको फ्री क्वालिटी प्लांटिंग मटेरियल भी उपलब्ध कराते हैं। ये इनको end to end technology package भी उपलब्ध कराते हैं, कैसे कल्टीवेट करना है, कैसे प्रोसेसिंग करनी है, वैल्यू एडिशन कैसे करना है, इसकी मार्केटिंग कैसे करनी है। इसके लिए इन्होंने फिफ्टी डिस्टिलेशन यूनिट्स भी यहाँ पर तैयार किए हैं डिफरेंट लोकेशंस पर। मिशन क्या है कि किसी भी तरीके से फार्मर्स को सपोर्ट करना है, उनके प्रोड्यूस को प्रोसेस करने में बढ़ावा देने में। लेवेंडर कल्टीवेशन में बहुत भारी मात्रा में लोगों को एम्प्लॉयमेंट यहाँ पर मिलता है। यंग लोग जो आपके यंग हैं, यंगस्टर्स हैं, उनको एंटरप्रेन्योरशिप एक्टिविटीज़ यहाँ पर मिल जाती हैं। ओके, इसके अलावा आपको ये कुछ भी यहाँ पर नहीं पढ़ना। और इसके बाद यहाँ पर देखें तो जस्ट एक लाइन यहाँ पर दी गई है कि इसमें लार्ज नंबर ऑफ एम्प्लॉयमेंट यहाँ पर मिलता है, यंग एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा मिलता है, स्पेशली रिमोट एरियाज़ में भी फ़ायदा होता है। और बहुत सारे यंग एंटरप्रेन्योर्स हैं जिन्होंने इसको लार्ज स्केल बिजनेस के रूप में शुरू किया, लेकिन धीरे धीरे वैल्यू एडिशन के जरिए जो है वो इन्होंने इसको बढ़ा भी लिया। ओके, लेवेंडर का ऑयल निकाला जाता है, हाइड्रोसोल के रूप में बनाया जाता है और ड्राइड फ्लावर फ्लावर्स जो हैं उनको भी यहाँ पर यूज़ में लाया जाता है। ये सब पॉइंट जो हैं वो आपको यहाँ पर याद रखने हैं। उसके अलावा कितने यहाँ पर जम्मू के अंदर में यूनिट्स बन चुकी हैं, कितनी नई बन चुकी हैं, नॉट इंपॉर्टेंट, बट आप देख सकते हैं इसके प्रोडक्शन को लगातार यहाँ पर बढ़ाया जा रहा है। जस्ट ये याद रखो कि प्रोडक्शन यहाँ पर लगातार बढ़ाया जा रहा है और घटाएंगे क्यों भाई, सिंपल सी बात है। और याद रखना कि जम्मू एंड कश्मीर के अंदर जो डोडा डिस्ट्रिक्ट है वो काफ़ी ज़्यादा फेमस है लेवेंडर कल्टीवेशन के लिए। ओके, तो ये चीज़ याद रखनी है, बाकी ना तो ये याद रखना है। और डोडा डिस्ट्रिक्ट के बारे में मैंने बताया, ना ही आपको ये याद रखना है कितने फार्मर्स हैं, ना ही आपको याद रखना है कि इसका प्राइस किस तरीके से बढ़ता है, किस तरीके से घटता है। ओके, ये सब आपको नहीं याद रखना। और इसमें अगर हम देखें तो एंड टू एंड टेक्नोलॉजी का ट्रांसफ़र तो यहाँ पर कर ही रहे हैं फार्मर्स को, और फार्मर्स को ज़्यादा से ज़्यादा टेक्नोलॉजी और गाइडेंस यहाँ पर मिलेगा तो कल्टीवेशन तो यहाँ पर बढ़ेगी। इसके अलावा इसका एक्सपोर्ट भी लगातार बढ़ाया जा रहा है, क्योंकि जैसे जैसे प्रोडक्शन बढ़ेगा हमारी डोमेस्टिक डिमांड तो पूरी होगी होगी, जो बचेगा उसको हम यहाँ पर एक्सपोर्ट भी करेंगे। और एक्सपोर्ट करने का मतलब ये है कि हमारी जो इंपोर्ट डिपेंडेंसी है वो भी यहाँ पर कम होगी, और इंपोर्ट डिपेंडेंसी कम होगी तो हमारा जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है वो भी यहाँ पर सेव हो सकते हैं। तो इस तरीके से जो प्रोडक्शन है ये सारी चीज़ें इस तरीके से लिंक यहाँ पर हैं, और ऑयल जो है यहाँ पर इंक्रीज़ होगा, इस तरीके से आपको बेनिफिट देखने के लिए मिलेंगे। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पर बात करें सी एस आई आर के अंदर जो आई I am Jammu नाम का इंस्टीट्यूट मैंने यहाँ पर आपको पढ़ाया, सी एस I R के द्वारा इसको यहाँ पर साइंस एंड टेक के क्षेत्र में अवार्ड भी दिया गया है, क्योंकि इसने जम्मू एंड कश्मीर के अंदर पर्पल रेवोल्यूशन को सक्सेसफुल बनाने में काफ़ी मदद यहाँ पर की है। ओके, रूरल डेवलपमेंट में मदद की है। इसके अलावा लेवेंडर फेस्टिवल भी ऑर्गेनाइज किया गया दो हज़ार बाईस के अंदर। कहाँ ऑर्गेनाइज किया जाएगा, सिंपल सी बात है डोडा डिस्ट्रिक्ट में, क्योंकि ज़्यादा फेमस है।
और 25 से 26 मई 2022 को ऑर्गेनाइज यहाँ पर किया गया। कई सारे फार्मर्स, इंडस्ट्रीज़, एकेडमीज़ और कॉर्पोरेट सब लोग यहाँ पर आएंगे क्योंकि सभी को अपना प्रॉफिट जो है वो यहाँ पर दिखेगा और इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन भी यहाँ पर जो है वो देखने के लिए मिलेगा। साइंस एंड टेक के बारे में पता चलेगा, लोगों को और पता चलेगा कि किन किन प्लेटफॉर्म्स के ज़रिए हम अपना कल्टीवेशन और गवर्नमेंट जो स्कीम्स हैं उनका बेनिफिट यहाँ पर उगा उठा सकते हैं। ओके, तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। इसके अलावा कितने हेक्टेयर लैंड पर इसको उगाया गया है एरोमा मिशन के अंदर में, ये सब जानने की ज़रूरत नहीं है, बट एरोमा मिशन के अंदर में ये चीज़ें आपको याद रखनी है कि स्टार्टअप और एग्रीकल्चरलिस्ट जो हैं उनको सभी को अट्रैक्ट करना है अक्रॉस द कंट्री, और कंट्री के अंदर बहुत सारी डिस्ट्रिक्ट्स हैं उन सभी में इसको यहाँ पर बनाया जा रहा है। कई लोगों को ट्रेन भी किया जा रहा है क्योंकि बिना ट्रेनिंग के ये फसल यहाँ पर उगने वाली नहीं है। इसके बाद आगे चलते हैं और लिखा हुआ है universal health coverage in Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir के अंदर यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज की बात की जा रही है। मैंने अभी आपको एक स्कीम के बारे में तो यहाँ पर बता ही दिया, that is called Ayushman Bharat health and wellness centre programme, जो कि आयुष्मान भारत सेहत स्कीम के नाम से चला। ओके, उसके अंदर में सारे मिशन सेम टू सेम है, लेकिन फिर भी हम जो है वो थोड़ा सा देखने की कोशिश करते हैं कि क्या बात की गई है। देखो जी, अगर हम बात करें पोस्ट पेंडेमिक पीरियड की, तो एक कहावत हमारे दिमाग में आती है, that is called prevention is better than cure. बीमारी होगी फिर उसका इलाज होगा, इससे पहले कि हम उसको रोक ना लें, ठीक है, ये ज़्यादा बेहतर नहीं है। Prevention is better than cure. Sustainable development goal number three कहता है कि गुड हेल्थ एंड वेलबींग सभी को प्रमोट करनी है। कैसे प्रमोट होगी जब वहाँ पर टेररिज्म का खतरा हमेशा बना रहेगा। अगस्त 2019 के बाद में ये सिनेरियो यहाँ पर चेंज हुआ है क्योंकि टेररिज्म और ये जो फियर है ये यहाँ पर लोगों में ख़त्म हुआ है, वो अब अस्पताल जाना शुरू किए हैं, तो यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज अब जो है वो यहाँ पर देना सक्सेसफुल हो सकता है। ओके, डब्ल्यू एच ओ भी इस बात को कहता है कि हमें जो है वो end to end range of essential health services provide करानी है, यहाँ पर देख सकते हो। ओके, और ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना है कि डिजीज़ होने से पहले उसको प्रिवेंट कर लिया जाए। ट्रीटमेंट, रिहेबिलिटेशन, पैलिएटिव केयर होनी चाहिए सभी लोगों के पास, सभी रीजन्स में। और सबसे बड़ी बात है लोगों को उसकी एक्सेस होनी चाहिए। सिर्फ ऐसा नहीं है कि मेडिकल बना दिया और वहाँ पर कोई आ ही नहीं रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। लोगों को उसकी एक्सेस होनी चाहिए और उससे भी बड़ी चीज़ है कि लोगों को अफोर्डेबल होना चाहिए। अगर आपके पास में एक हॉस्पिटल है लेकिन वो बहुत महंगा है, आप उस हॉस्पिटल में नहीं जाओगे। तो इसका मतलब ये है कि एक्सेस और अफोर्डेबिलिटी दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हैं वो हो जाती हैं अगर यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज प्रोवाइड करानी है तो। ओके, वैसे तो कहें हेल्थ आपका स्टेट सब्जेक्ट के अंदर में आता है seventh schedule of the constitution के अंदर, but ministry of health and family welfare भी काफ़ी सारे रिसोर्स इंटरवेंशंस यहाँ पर लेती रहती है। जैसे उन्होंने एक community based health care system जो है वो यहाँ पर डेवलप किया है। पहले यहाँ पर आपका चलता था R C H one system nineteen seventy seven, nineteen ninety seven के अंदर में। ओके, तो ये आर सी एच सिस्टम यहाँ पर चलता था, इसमें बेसिकली इसको कहते थे reproductive and child health, okay care, okay health care के नाम से चलता था ये।
और इसको यहाँ पर ख़त्म करके हमने community based health care system यहाँ पर लेकर के आए। और इसके बाद आप देखोगे कि नेशनल हेल्थ मिशन जो है वो यहाँ पर आया। नेशनल हेल्थ मिशन के साथ आप देखोगे कि रोबस्ट लेवल पर जो आपके ग्राउंड लेवल पर बेसिकली ग्रास रूट लेवल पर अगर आप देखें तो हेल्थ वर्कर्स उनका कैडर तैयार किया गया। आशा वर्कर्स होते हैं जिनको कहते हैं एक्रेडिटेड सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट, जो कि घर घर जा कर के लोगों में लोगों को अवेयर करते हैं हेल्थ के बारे में, उनको न्यूट्रिशन जो है वो वो उपलब्ध कराते हैं। ये चीज़ें आपको मिल जाएंगी। और ये जो जब यहाँ पर काम किया गया आशा वर्कर्स का, तो डब्ल्यू एच ओ ने हमें काफ़ी ज़्यादा सराहा और कहा कि भाई ये एक अच्छा कदम हो सकता है जिससे हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं और प्रमोट कर सकते हैं हेल्थ को। ऐसा ही सेम काम जम्मू एंड कश्मीर यूटी के अंदर में भी कहा किया गया। जो नेशनल हेल्थ मिशन है उससे आपकी तेरह हज़ार पाँच सौ के करीब जो आशा वर्कर्स हैं उनको यहाँ पर उनका नेटवर्क तैयार किया गया, उनको कम्युनिटी से डायरेक्ट कनेक्ट किया गया और फोकस किया गया कि प्राइमरी हेल्थ केयर सर्विसेज काफ़ी अच्छी हो जाएं और डोर स्टेप पर जाकर के उपलब्ध हों, जिससे कि एक्सेस गैप जो है उसको कम से कम यहाँ पर किया जा सके। ओके, इसके अलावा हमने एक expensive network of A N M that is called auxiliary nurse midwives, इसका भी यहाँ पर तैयार किया। आशा वर्कर्स अलग हो गए, ए एन एम्स अलग यहाँ पर हो गए। ओके, तो ये एक तरीके का हेल्थ स्टाफ ही है और फील्ड लेवल पर वर्क करेगा, कहीं बैठेगा नहीं, घर घर जा कर के लोगों को सपोर्ट करने का काम इनका यहाँ पर होगा और एक कवरेज सिस्टम तैयार करने का काम इनका यहाँ पर होगा। रेस्पॉन्स काफ़ी अच्छा देखने के लिए मिला, लोगों ने इस चीज़ को सराहा भी। कम्युनिटी बेस्ड इंटरवेंशंस के जरिए पॉजिटिव एफर्ट जो है वो हमें यहाँ पर देखने के लिए मिले। ओके, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर मिलेंगी कि इस तरीके से वर्क जो है वो किया। आसास का नाम याद रखना और ये चीज़ याद रखना, ये पूरे इंडिया पे हो रहा है। अभी स्पेशली जम्मू एंड कश्मीर पर बात तो कर रहे हैं, लेकिन ये सब काम पूरे इंडिया पर हो रहा है, तो इसलिए आपको याद रखना है। ओके, और आप देखोगे कि जम्मू एंड कश्मीर के अंदर जो हेल्थ सेक्टर है वहाँ पर इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट जो है वो 16.3 से डिक्लाइन भी हुआ है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है। और नियोनेटल मोर्टेलिटी रेट यहाँ पर देख सकते हो। ओके, ओवरऑल इंडिया के फिगर क्या हैं, जम्मू एंड कश्मीर के फिगर क्या हैं, तो जम्मू एंड कश्मीर में फिगर जो हैं वो ओवर ऑल इंडिया की तुलना में काफ़ी अच्छे हैं। ओके, अ, मतलब आप यहाँ पर देखोगे इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट की, तो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट में भी आपको पता चल जाएगा कि एवरेज अगर 28 है तो जम्मू एंड कश्मीर का 17 है, ठीक है, यानी कम बच्चों की डेथ जो है वो यहाँ पर देखने मिलती है जम्मू एंड कश्मीर के अंदर में। तो ये सब पॉइंट जो हैं वो आपको याद रखने हैं। जम्मू एंड कश्मीर इन चीज़ों में अच्छा कर रहा है और ये चीज़ें आपको याद रखनी है। इसके अलावा काफ़ी सारे ये पोर्टल भी हैं, आर सी एच पोर्टल वगैरह हैं, इस पर मॉनिटरिंग की जाती है कि ये जो ए एन एम है, आशा वर्कर्स हैं, इन्होंने कैसा वर्क किया या फील्ड वर्क क्या चल रहा है, सर्विसेज कैसी दी जा रही हैं, ये सब चीज़ें यहाँ पर चलती हैं। इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट की बात की हमने, नियोनेटल मोर्टेलिटी रेट की बात की, याद रखने की ज़रूरत नहीं है, बट याद रखना कि हाँ ऑन एन एवरेज काफ़ी अच्छा चल रहा है। ओवरऑल इंडिया में क्या है और इंडिकेटर जम्मू एंड कश्मीर में क्या है, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, बट मुझे नहीं लगता यहाँ पर कुछ याद रखने की ज़रूरत है इन चीज़ों को। Jammu and Kashmir civil services के छात्र इसको यहाँ पर याद रख सकते हैं। और इसमें अगर हम देखें इंस्टीट्यूशनल बर्थ है, जैसे कि इंस्टीट्यूशनल बर्थ जो है ओवरऑल इंडिया में 88.6% होते हैं। इसका मतलब क्या है कि जितने भी बर्थ इंडिया के अंदर होते हैं उनमें से 88.6% बर्थ जो हैं वो हॉस्पिटल्स के अंदर में होते हैं, लेकिन जम्मू एंड कश्मीर में ये 92% यहाँ पर है। ये तो ये बढ़िया है या ख़राब है? बढ़िया है भाई, बहुत बढ़िया है। ओके, ये चीज़ें आपको याद रखना है। ऐसे ही मदर्स जो एंटी नेटल केयर यहाँ पर लेती हैं ओवरऑल सिर्फ 58% लेती हैं, लेकिन जम्मू एंड कश्मीर में 80% लेती हैं। ये बहुत बढ़िया बात है, जम्मू एंड कश्मीर के अंदर में एंटी नेटल केयर जो है वो यहाँ पर हो रही है। ओके, तो ऐसी सब चीज़ें जो हैं वो अच्छी देखने के लिए मिलती रहती हैं। इसके अलावा वहाँ पर आप देखोगे तो काफ़ी सारे हॉस्पिटल्स वगैरह की संख्या दी गई है, बट आपको यहाँ पर याद नहीं रखना, ओके, इग्नोर मारो। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर देखें तो the better part of the modern health care policy structure has addressed health care access as a supply side concern. Supply side concern भी यहाँ पर उठ कर के आता है, पर्टिकुलरली इंफ्रास्ट्रक्चर। कहीं कहीं पर देखा गया है कि प्राइमरी हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्कुल भी सही नहीं है। Okay, public health care infrastructure जो है वो ज़्यादा सही नहीं है या कहीं पर है ही नहीं। सब सेंटर्स आ जाते हैं, प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स आ जाते हैं, वेलनेस सेंटर्स आ जाते हैं, उन सब का इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा नहीं है। तो इसका भी पेनेट्रेशन जम्मू एंड कश्मीर यूटीज़ के अंदर में फेयर अमाउंट में यहाँ पर किया गया है। ओके, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। इसके अलावा आयुष्मान भारत के अंदर में भी हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर जो है उनका एस्टेब्लिशमेंट किया जा रहा है और ये एक बिगेस्ट इंटरवेंशन है जिससे कि प्राइमरी लेवल पर हेल्थ केयर रिसेंट ईयर्स में काफ़ी अच्छी यहाँ पर हो जाएगी। कितना कवरेज हो गया कितना नहीं, नॉट इंपॉर्टेंट, बट आप देख सकते हैं कि हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स के अंदर जो सब सेंटर्स हैं, प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स हैं, उन सब की संख्या जो है वो यहाँ पर लगातार हम बढ़ाने की कोशिश करेंगे। घटाएंगे तो है नहीं, सिंपल सी बात है, समझने की कोशिश करो, ठीक है, घटाएंगे तो है नहीं इन चीज़ों की संख्या। तो वही चीज़ें हैं, बस आपको याद नहीं रखना क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर की सिचुएशन बताई जा रही है एट प्रेजेंट। ओके, इसके अलावा हेल्थ केयर वर्कर्स की संख्या लगातार बढ़ाई जा रही है। हमने मिड लेवल हेल्थ प्रोवाइडर्स भी यहाँ पर अपॉइंट किए हैं, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स जो हैं वो भी अपॉइंट किए हैं। हमने कंटिन्यूम ऑफ केयर यानी कि क्लिनिकल मैनेजमेंट उसको भी बेहतर यहाँ पर किया है। ल-, अ, जो डिजीज़ हैं उनको बेसिकली स्क्रीनिंग उनकी यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा की है। Full scale medical officers appoint किए हैं, पैरामेडिक ऑफिसर्स जो हैं वो भी अपॉइंट किए हैं। ओके ओके, तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। इसके अलावा कम्युनिटी बेस्ड असेसमेंट चेकलिस्ट वो भी तैयार की है, पॉपुलेशन एनरोलमेंट भी यहाँ पर बढ़ाने की कोशिश की है। तो इंडिविजुअलिस्टिक हेल्थ रिकॉर्ड जो है वो यहाँ पर बने रहें उसका भी बात यहाँ पर की है। तो ये चीज़ें थोड़ी थोड़ी सी याद रखो, सफिशिएंट हो जाएंगी। इसके अलावा अगर हम देखें तो ये तो हो गई आपकी सप्लाई साइड। सप्लाई साइड के अंदर में आप देखो हेल्थ केयर सिस्टम के अंदर क्या आता है। सप्लाई में आपकी मेनली दो चीज़ें आ जाती हैं, आ तो काफ़ी सारी चीज़ें आती हैं, जैसे कि इंफ्रास्ट्रक्चर आ गया, ठीक है, बिल्डिंग वगैरह होनी चाहिए हेल्थ केयर की प्रॉपर। ओके, उसके अंदर आप देखो कि सैनिटेशन की सुविधाएं यहाँ पर होनी चाहिए, उसके अंदर मशीनरी होनी चाहिए, सब सप्लाई साइड यहाँ पर हो गया। उसके अंदर वर्कर्स होने चाहिए, वर्कर्स का मतलब हो जाता है health care workers. Okay, like डॉक्टर्स की पूरी सुविधा हो, ठीक है, ये सब चीज़ें यहाँ पर हैं। ये सब सप्लाई साइड की यहाँ पर चीज़ें हो गई। दूसरी चीज़ यहाँ पर आ जाती है डिमांड एंगल की। डिमांड एंगल की भी यहाँ पर बात की गई है। जैसे लोग हैं, लोगों को पहले बाहर निकलने में डर लगता था, ओके, कि हम हेल्थ की सुविधाएं लेने जाएंगे, रास्ते में कहीं गोलीबारी हो गई तो दिक्कत हो जाएगी, लेकिन अभी वो डर खत्म है, यानी कि डिमांड भी यहाँ पर बढ़ने लगी है। ओके, तो ये जो है वो लोगों की एस्पिरेशन जो है वो भी यहाँ पर उभर करके आ रही है, क्योंकि उनके अंदर सोसाइटल डेवलपमेंट का एवोल्यूशन यहाँ पर हो रहा है। वो भी चाहते हैं कि अब हम उभर करके आएँ, एजुकेट होते चले जा रहे हैं, जैसे जैसे उनको इन्फॉर्मेशन मिलती चली जा रही है उनको समझ में आ रहा है कि हेल्थ क्या चीज़ होती है और बिना हेल्थ के कोई चीज़ आगे नहीं बढ़ सकती। ओके, तो ये चीज़ें जो हैं वो आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है कि सप्लाई हो, डिमांड हो, दोनों पर हमें फोकस करना है। लोग अवेयर हो रहे हैं तो उनको सप्लाई उपलब्ध करानी है, लोग अगर अवेयर नहीं है तो उनको पहले अवेयर करना है, डिमांड क्रिएट करनी है और सप्लाई अपने आप बढ़ानी पड़ेगी। तो ये सब चीज़ें आपको मिल जाएंगी। मार्केट कंसेप्ट है और आप इसको याद रखोगे क्योंकि ये ऑल इंडिया लेवल पर भी बेनिफिशियल होगा। इसके अलावा बात करें ensuring the existence of demand among the communities is critical to guarantee uptake and poor consumption of resources, schemes and proper sorry proper consumption of resources, schemes and facilities. तो वही हो गया, डिमांड जो है वो सस्टेन तभी रखी जा सकती है जब सप्लाई उपलब्ध होगी। सब चीज़ें आपस में इंटरलिंक होती हैं। अगर आप मरीज़ एज ए तौर पर आप अस्पताल में गए, पता चला डॉक्टर्स ही नहीं है, तो आप अगली बार क्यों जाओगे? ओके, डिमांड कम हो जाएगी। तो ये चीज़ बिल्कुल भी सही नहीं होगी। इसीलिए आपको जो रिसोर्सेज हैं, स्कीम्स हैं, फैसिलिटीज़ हैं, उनका प्रॉपर कंजम्पशन दिखाना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा, दिखाने से कुछ नहीं होगा। इसके अलावा एक और पाथ ब्रेकिंग एग्जाम्पल दिया गया है, that is called जन स्वास्थ्य सहयोग, जनियारी बिलासपुर छत्तीसगढ़। इसका एग्जाम्पल यहाँ पर दिया गया है और इसमें community based primary care intervention India के अंदर यहाँ पर लिए गए और इसमें पता चला कि डिमांड जो है वो लार्जली इस चीज़ पर डिपेंड करती है कि कितने लोग पढ़े हुए हैं, कितनों में अवेयरनेस लेवल है। जितने ज़्यादा लोग पढ़े होंगे, जितना ज़्यादा उन्हें पता होगा कि हेल्थ क्या होती है, उतना ही ज़्यादा डिमांड क्रिएट होगी। ये मैं आपको क्लियर कर चुका हूँ और इससे ज़्यादा अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो सेम चीज़ें बार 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 रिपीट होंगी यहाँ पर। ओके, तो ऐसा ही सेम काम जम्मू एंड कश्मीर के अंदर में भी यहाँ पर हो रहा है। ओके, तो ये पॉइंट्स आप यहाँ पर ध्यान में रखोगे और मेरे हिसाब से ये चीज़ें सफिशिएंट यहाँ पर हो जाती हैं। इसके अलावा प्राइमरी लेवल तो अच्छा है ही, सेकेंडरी और टर्शरी पॉइंट ऑफ केयर भी यहाँ पर अच्छा होना चाहिए और ओपीडी केसेस वगैरह हैं वो भी लगातार बढ़ते चले जाते हैं, उनसे भी डील यहाँ पर करना है। कई जगहों पर पुअर रेफरल लिंकेजेस देखने के लिए मिलते हैं, फंक्शनिंग अच्छी नहीं है, डिस्क्रिपेंसीज देखने के लिए मिलती हैं, पेशेंट्स जो हैं वो बाईपास हो जाते हैं लोअर लेवल ऑफ केयर पर। तो ये चीज़ें जो हैं वो हमें यहाँ पर हटानी है। ऑलराइट, तो इस तरीके से काम होगा तो चीज़ें थोड़ी सी बेहतर यहाँ पर जो है वो चलती रहेंगी।
और लोगों को ज़्यादा दूर तक जो है वो मूवमेंट भी नहीं करनी पड़ेगी अगर आप उनके आसपास में ये चीज़ें उपलब्ध करा देते हैं। तो early detection closer to home, यही बात लिखी हुई है, आपके घर के पास में अगर अर्ली डिटेक्शन जो है वो देखने के लिए मिल जाए तो वो काम यहाँ पर यूटी के अंदर हो चुका है, ओके, और किया जा रहा है by ensuring population based screening being done at health and wellness centres for majorly non communicable diabetes and common cancer and evolving towards screening for an expand range of disease including ophthalmic, ENT care, इन सब के लिए। भाई मैं अब बता दूं आपको कि ये सब सफिशिएंट है जितना आप यहाँ पर पढ़ चुके हो हेल्थ केयर के अंदर में, ओके, ये सब काम हो रहा है। अभी जो चीज़ें पूरे नेशनल लेवल पर हैं वही चीज़ें जम्मू एंड कश्मीर के अंदर में आपकी की जा रही हैं, तो इसमें कोई भी नई बात नहीं है, इसीलिए आपको इतना यहाँ पर ध्यान रखना है और बस यही है। बाकी तो देखो काफ़ी सारी जगहों पर और चीज़ें पढ़ाई गई हैं तो उनका भी यूज़ करना है। ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पर जो दिया गया उसी के नोट्स बना करके वो लिखें, क्या पता इससे बेहतरीन चीज़ें आपको पहले पढ़ने में मिली हो। यस, Down to Earth की जो UPSC स्पेशल आती है उसमें हज़ार बार चीज़ें जो हैं वो हेल्थ केयर से रिलेटेड यहाँ पर बताई गई हैं। मैंने एक्सप्लेन किया है what is the palliative care, okay, मैंने काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो वहाँ पर एक्सप्लेन की हैं। आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर के कारण ही आयुष्मान भारत की yojana शुरू की गई थी, यहाँ नहीं दिया गया, अब यहाँ हम बता भी नहीं सकते क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी, ओके, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। अच्छा, इसके अंदर में आप देखो यहाँ पर एक लाइन और दी गई है जो कि एस्से वगैरह के पॉइंट्स में लिखने के लिए काम में आ सकती है कि this is in the line with Oscar Lewis famous culture of poverty theory. Culture of poverty theory के बारे में बताया गया है जो कि ये कहती है कि द पुअर एंड मार्जिनलाइज्ड, जो गरीब हैं, जो हाशिए से हट गए हैं, मार्जिनलाइज्ड हैं, और are generally suspicious of institutions and the and that factor is seemingly a reason why the rural poor do not manage to partake in the benefits of services given by the public institution. उन लोगों का सरकार से विश्वास हट जाता है क्योंकि वो गरीब हैं और मार्जिनलाइज्ड हैं, और उनका जो है वो ही ये, ये जो फैक्टर है, ये कि ध्यान हटना या उनका विश्वास ना होना इंस्टीट्यूशंस पर, वो उनको ये जो सर्विसेज हैं उसको लेने से रोकता है। Okay, do not manage to partake in the benefit of services जो कि पब्लिक इंस्टीट्यूशन के द्वारा या गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पर दी जाती है। इसका मतलब यह है कि उनको अवेयर करें तो ज़्यादा बेहतर यहाँ पर रहेगा और ये ट्रीटमेंट साइकिल प्रॉपरली हो पाएगी। तो ये चीज़ें जो हैं वो आपको थोड़ी सी याद रखनी है। यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हो कि किस तरीके से जम्मू एंड कश्मीर के अंदर चीज़ों को ट्रांसफॉर्म किया गया। आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य yojana सेहत स्कीम के बारे में मैंने आपको बताया, मकसद सेम है, इंश्योरेंस कवरेज वगैरह जो भी है, ओके, फाइव लाख का इंश्योरेंस यहाँ पर होता है ना आयुष्मान भारत के अंदर, वही सेम चीज़ें यहाँ पर आपको मिल जाएंगी। इसमें आप देखो फ्री यूनिवर्सल हेल्थ इंश्योरेंस लगभग 1.3 crore residents of Jammu and Kashmir उपलब्ध कराया गया है। अब तक लगभग 55 लाख बेनिफिशरीज रजिस्टर भी हो चुके हैं। इसके अलावा एम्स भी बन रहे हैं आपका सांबा के अंदर और अवंतीपुरा के अंदर 2023-25 तक बन करके तैयार हो जाएंगे। वेरी इंपॉर्टेंट इमेज, इतना भी याद रख लो जम्मू एंड कश्मीर के बारे में तो ये सफिशिएंट यहाँ पर हो जाएगा।
इसके अलावा अगर हम आगे बात करें तो ये आपको यहाँ से कुछ नहीं पढ़ना, ओके, ये सब इग्नोर मारना है। और इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में बताया, ये सब इग्नोर मारना है। ओके, नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ के बारे में आपको पता है कि नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ का खतरा पूरे इंडिया के अंदर है और कॉमन कैंसर जो है वो भी यहाँ पर हो रहे हैं। सर्वाइकल कैंसर वगैरह के लिए अभी मेडिसिन वगैरह भी तैयार की जा रही हैं। और ई एन टी एल्डरली वगैरह के बारे में हमने अभी डिस्कस किया कि किस तरीके से इन डिजीज़ को अगर हम घर के बराबर में सुविधाएं उपलब्ध करा दें तो ज़्यादा बेहतर होगा और लोग जो हैं उनको बहुत दूर तक ट्रैवल ना करना पड़े, लाइक बिग सिटी हॉस्पिटल्स की तरफ को। ओके, तो ये चीज़ें हैं। इसके अलावा ये आपकी सेहत योजना 2020 में शुरू की गई थी वेलफेयर ऑफ पीपल के लिए और आयुष्मान भारत योजना की तर्ज पर। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर हैं। ओके, इसके अलावा आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन पूरे इंडिया में लागू किया गया और इस डिजिटल मिशन के अंदर में हम एक एम्बिशियस हेल्थ सेक्टर जो है वो तैयार करना चाहते हैं अगले दस सालों के अंदर में। और इसमें काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर बनाई जाएंगी, कई सारे ओपीडी हैं, आईपीडी हैं, लैब्स तैयार की जाएंगी, बायो सिक्योरिटी लैब्स तैयार की जा सकती हैं, मोबाइल हेल्थ केयर यूनिट जो हैं वो यहाँ पर तैयार की जा सकती हैं। ओके, ये ये सब चीज़ें आपको मिलेंगी। इसके अलावा जो आपके वायरोलॉजी इंस्टीट्यूट्स हैं उनकी अलग अलग ब्रांचेस तैयार की जाएंगी। नेशनल वायरोलॉजी इंस्टीट्यूट जो पुणे के अंदर है उसकी चार अलग अलग हेडक्वार्टर्स जो हैं वो यहाँ पर तैयार किए जाएंगे। ये सब काम इसके अंदर में होगा। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है। और इसके अंदर आप देखोगे कि ये जो लैब्स हैं फिर हेल्थ अकाउंट्स वगैरह ये सब खोले जाएंगे और जो हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स हैं उनकी रजिस्ट्री भी तैयार की जाएगी। ओके, ये सब चीज़ें हैं। और इसके अंदर में आप देखोगे इंडिविजुअल इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रिकॉर्ड्स भी यहाँ पर तैयार किए जाएंगे। पेशेंट के हेल्थ रिकॉर्ड्स जो हैं वो ऐप पर आपको मिल जाएंगे। तो ये डिजिटल मिशन इसके अंदर में लिखा गया है, यानी आयुष्मान भारत को डिजिटाइज करने के लिए मिशन तैयार किया गया है। आयुष्मान के अंदर कितने कार्ड डिस्ट्रीब्यूट हो चुके हैं, किन किन को बेनिफिट मिला, उनकी पूरी पूरी कुंडली जो है वो उसके अंदर में यहाँ पर रखी जाएगी। समझ गए कितना इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है। आप मैप खोलोगे, मैप में पता चल जाएगा हमारे आसपास कौन सा प्राइमरी हेल्थ केयर इंस्टीट्यूशन मौजूद है, हमारे पास कौन सा ऐसा इंस्टीट्यूशन है जहां पर आयुष्मान भारत जो कार्ड्स हैं उनका इस्तेमाल किया जा सकता है। समझ रहे हैं? तो ये सब काम जो है वो यहाँ पर किया जाएगा। फिर ये जन आरोग्य योजना के बारे में बताया, बीपीएल पेशेंट्स को पाँच लाख रुपए का एन ये कवर आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा, हेल्थ कवर। तो यही सेम बात है, बार बार डिस्कस कर रहे हैं, तो इसको इतना इग्नोर करने की कोशिश करो। तो ये पीएम सेहत वगैरह के बारे में यस दिस इज़ सफिशिएंट, और इससे ज़्यादा आपको नहीं जाना कहीं भी। अरे भाई वो पढ़ो ना जो नेशनल लेवल की इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर में कुछ चला है तो सिर्फ सेहत स्कीम का याद रख लो, आशा वर्कर्स की संख्या बढ़ाई है, एम्स बन रहे हैं दो, ओके। इसके अलावा मेडिकल कॉलेज जो है वो भी तैयार किए जा रहे हैं। चार चीज़ें लिखाओगे आराम से एक सौ पचास वर्ड का ऐसे हो जाएगा, कभी पूछ लिया तो, अदरवाइज़ नहीं, ओके। इसके बाद आगे बात करें और लिखा हुआ है स्पेस साइंस वेयर स्काई है इज़ नॉट अ लिमिट. तो यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर के अंदर साइंटिफिक जो बेसिकली इंटरवेंशंस लिए जा रहे हैं उनकी बात यहाँ पर की गई है। एक बार देखने की कोशिश करते हैं कि क्या बातें हो रही हैं। इसरो काफ़ी अच्छा काम कर रहा है स्पेस साइंस और उसके एप्लीकेशन में, और इन्होंने कई सारे इंस्टीट्यूशंस कंट्री के अंदर में तैयार किए हैं। जन जम्मू एंड कश्मीर के अंदर में भी एक इंपॉर्टेंट रीज़न हो जाता है जम्मू एंड कश्मीर, जहाँ पर हम एडवांस स्पेस रिसर्च सेंटर जो है वो तैयार कर सकते हैं और ऐसा एक सेंटर बनाया भी है, that is called Satish Dhawan centre for space sciences, okay, S D C S S, और ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू के अंदर में एस्टेब्लिश किया गया है। इसरो और सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू ने साथ में मिलकर के इसको एस्टेब्लिश किया था। ओके, तो ये जो आपका इंस्टीट्यूट है Satish Dhawan centre for space sciences, ये एक लैंडमार्क अचीवमेंट है और यहाँ पर जो नॉर्दर्न इंडिया है उसके उसमें साइंटिफिक अचीवमेंट जो है वो यहाँ पर हासिल होंगी। जनरली इसरो जो भी हासिल करता है वो सदर्न इंडिया का एस्पेक्ट माना जाता है, बट नॉर्दर्न इंडिया में इस चीज़ को बढ़ावा देने के लिए वहाँ पर इंस्टीट्यूशंस अब खोले जा रहे हैं। ओके, तो ये चीज़ें जो हैं वो आपको यहाँ पर याद रखनी है। सेंटर स्पेस एप्लीकेशंस में अलग-अलग पोटेंशियल्स उनको खोजेगा, यूथ को भी अपॉर्चुनिटी मिलेंगी जो कि स्पेस साइंस में अच्छा करना चाहते हैं, नेशन का नाम रोशन करना चाहते हैं, उनको भी यहाँ पर अच्छा लगेगा। स्पेस एप्लीकेशंस के एरिया में जम्मू एंड कश्मीर एक पर्टिकुलर इंटरेस्ट का एरिया यहाँ पर हो जाता है, क्योंकि वहाँ की इकोनॉमी, वहाँ का हैबिटेट, वहाँ की vegetation, cloud, snow, landslide, avalanche, ground water, cloud cover, atmospheric condition सब सुटेबल यहाँ पर बन जाती हैं। ओके, साफ मौसम होता है और एक लैब सेटअप करना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द वैक्सीन जो हैं वो कोल्ड एनवायरनमेंट में स्टोर करनी होती हैं और वहाँ पर बना बनाया कोल्ड क्लाइमेट आपको यहाँ पर मिल जाता है। ओके, इसके अलावा आप देखोगे कि इस particular remote sensing and G I S lab, that is geographical information system labs जो हैं वो इस सेंटर में रखी हुई हैं और उसके ज़रिए हम एयर पॉल्यूशन है, जम्मू एंड कश्मीर के आसपास पर्टिकुलेटेड मैटर की क्या प्रॉब्लम है, देखो जो पाकिस्तान है, चाइना है और इंडिया है, इनका जो कंजंक्शन है बेसिकली जम्मू एंड कश्मीर के रूप में यहाँ पर आता है। तो जम्मू एंड कश्मीर में इन सभी जो कंट्रीज़ हैं उनका कन्फ्लुएंस देखने के लिए मिलता है। तो इसका मतलब ये है कि वहाँ पर एयर पॉल्यूशन की समस्या भी होगी। पाकिस्तान का पॉल्यूशन जो है वो यहाँ पर घूम करके आता है, चाइना है या फिर इंडिया है उनका भी पॉल्यूशन जो है वो यहाँ तक पहुँच जाता है। पर्टिकुलेटेड मैटर है, टेम्परेचर किस तरीके से इन्वर्स हो रहा है, वो सब चीज़ें जो हैं वो यहाँ पर आपको उनकी थ्री डी मॉडलिंग वगैरह यहाँ पर की जाती है इन सब इक्विपमेंट्स का यूज़ करने के बाद। तो ये सब चीज़ें जो हैं वो आपको याद रखनी है। वहाँ पर काफ़ी भारी मात्रा में फ्लड्स आमे फ्लड्स आई या फिर अमरनाथ यात्रा के दौरान किसी तरीके की कोई लैंडस्लाइड वगैरह देखने के लिए मिली, उन सब की ग्राउंड बेस्ड ऑब्जर्वेशन कैपेबिलिटीज़ मजबूत यहाँ पर हो जाती हैं। तो ये जो जियो हॉस्पिटल और स्पेस टेक्नोलॉजी द सेंटर में यहाँ पर रखी गई हैं वो जम्मू एंड कश्मीर रीजन के डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी हो जाती हैं। तो ये फैसिलिटेट करता है सेंटर कि जियो स्पेटियल जो डाटा है उसको एनालिसिस किया जाए, जिससे कि sustainable use of natural resources हो सके, प्लान तरीके से लैंड यूज़ पैटर्न्स उनको भी देखा जाए, एटमॉस्फेरिक स्टडी की जा सके, एटमॉस्फेरिक सेंसेस यहाँ पर हो सके, लाइक स्नो, आइस, ग्लेशियर्स किस तरीके से चेंज हो रहे हैं, मेल्ट हो रहे हैं, क्लाइमेट चेंज का क्या इंपैक्ट हो रहा है, डिजास्टर मैनेजमेंट सेंटर उसको भी यहाँ पर तैयार किया गया है, वो भी यहाँ पर इन चीज़ों को इंपॉर्टेंट भूमिका निभाता है।
मॉनिटर करने में। तो एक मल्टीफेरियस इम्प्लीकेशंस देखने के लिए मिलेंगे, क्लाइमेट हो, इकोसिस्टम हो, इकोनॉमी हो, डिजास्टर हो, सभी चीज़ों पर फोकस इस पर्टिकुलर सेंटर का यहाँ पर रहेगा। सी डी सी एस एस जो है वो इस तरीके का पहला इंस्टीट्यूट है जम्मू एंड कश्मीर के अंदर, और सेंटर के अंदर काफ़ी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं कि वो इसमें एजुकेशन भी उपलब्ध कराए, स्पेस साइंस में नए रिसर्च जो है उनको भी लेकर के आए, और एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ और टेक्नोलॉजी भी उस पर्टिकुलर एरिया में उपलब्ध होनी शुरू हो जाएगी। इसी तरीके का आ जाता है आपका हेनले टेलीस्कोप। ओके, तो हेनले टेलीस्कोप की अगर हम यहाँ पर बात करें तो हेनले जगह है लेह लद्दाख के अंदर, लद्दाख के अंदर लेह, लेह में आपकी हेनले नाम की जगह है, वहाँ पर इंडियन एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी जो है वो लोकेटेड है, और ये एक इंपॉर्टेंट प्रॉमिसिंग ऑब्जर्वेटरी हो जाती है पूरे ग्लोबली, और रिसेंट स्टडीज़ इसको साबित भी यहाँ पर कर चुकी हैं। क्यों लगाई गई है वहाँ पर? क्योंकि नाइट जो है वो क्लियर रहती है, साफ आसमान रहता है, पॉल्यूशन, लाइट पॉल्यूशन कम होता है। लाइट पॉल्यूशन बेसिकली एक टेलीस्कोप की जो मेजरमेंट आप देखोगे कि टेलीस्कोप से आप आसमान देखना चाहते हो तो उसके बीच में लाइट पॉल्यूशन डिसरप्शन पैदा करता है, उसको ख़त्म करने के लिए ये काम यहाँ पर किया गया। इसके अलावा बैकग्राउंड एरोसोल कंसंट्रेशन है या फिर एक्सट्रीमली ड्राई एटमॉस्फेरिक कंडीशन है, अनइंटरप्टेड बाय रेन्स। ओके, तो इन सब चीज़ों से हटके ये जो डाटा है वो चीज़ें उपलब्ध यहाँ पर होती हैं। तो इस वजह से इसको लद्दाख के अंदर हैनले में सेटअप यहाँ पर किया गया है और एक आइडियल लोकेशन के रूप में उभर करके आता है। एक अगला और हम एक बड़ा टेलीस्कोप जो है उसको सेटअप करने की बात कर रहे हैं और उसके लिए भी लद्दाख और लेह जो है वो एक इम्पॉर्टेंट रीजन के रूप में जाना जा सकता है। ओके, अभी इसका नाम वगैरह सब नहीं निकल करके आया है। इंडिया के रिसर्चर्स हैं और कोलेबोरेटर्स हैं, ये नाइट क्लाउड कवर के time, oh night time cloud cover fraction over the eight high altitude observations including three in India. Okay, तो पूरी दुनिया और इंडिया के जो कुछ साइंटिस्ट हैं वो जब नाइट टाइम में क्लाउड कवर के ऊपर रिसर्च करते हैं तो उनमें से टॉप टेन में इंडिया का भी एक आ जाता है, डेट इज़ इंडिया, ये आपका एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी जो कि हेनले के अंदर मौजूद है। और एक आपका आ जाता है मीरेक जो कि लद्दाख के अंदर में ही मौजूद है, और एक आ जाता है आपका देवस्थल जो कि नैनीताल के अंदर में मौजूद है। तो तीन ऐसी ऑब्जर्वेटरीज हैं, तीनों के नाम याद रखने हैं और ये तीनों इस जगह पर सेटअप की गई हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो स्काई है वो क्लियर रहता है, जो ऊपर प्रॉपर्टीज़ बताई वो सब उसकी वजह से इसको सेटअप यहाँ पर किया जाता है। ओके, तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर याद रखनी है। हेनले को एज अ साइट यहाँ पर चूज़ किया गया था नेशनल ऑब्जर्वेटरी के लिए क्योंकि मेट्रोलॉजिकल कंडीशंस काफ़ी अच्छी थी और जो एल्टीट्यूड वगैरह था सब सही था इस वजह से। ओके, और इससे क्या फ़ायदा होगा, जैसा कि ऊपर सब बताया गया, यूथ को एम्प्लॉयमेंट मिलता है और इससे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स भी यहाँ पर होते हैं। इसके अलावा further visits were made by scientist and engineers January 1994 के अंदर, और परमानेंट साइट सर्वे एस्टेब्लिश करने के बाद अगर आप देखेंगे the permanent site survey camp was established at the edge of Nilam Khul plain no due north of the Digpa Ri in December 1994. Detailed characterization of the site began in January 1995 and continued till date. तो ये यहाँ पर बेसिकली ये बताने की कोशिश की गई है किस तरीके से साइट जो है वो उसको ढूंढा गया, हैनले के अंदर में ये सब काम यहाँ पर किस तरीके से यहाँ पर किया गया। हाईएस्ट पीक इन, अ, जो आपकी डिगपा रास्ता री के अंदर में यहाँ पर मिलेगी ये आपकी 4500 मीटर की है और इसको माउंट सरस्वती के नाम से यहाँ पर जाना जाता है। इसके अं-, चारों तरफ जो है वो नीलामखुल प्लेन आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। ओके, और ये अगर हम बात करें कि कितनी लंबी कितने चौड़े, ये सब चीज़ें यहाँ पर याद नहीं रखनी। पीक जो आपकी पीक है वहाँ पर आपके काफ़ी रॉकी माउंट्स आपको मिल जाएंगे। Location of 2 metre Himalayan Chandra telescope, yes ये भी आपको मिल जाएगा। तो इस पर्टिकुलर जो आपकी जगह है, ओके, ये पर्टिकुलर जो जगह आपकी यहाँ पर है that is called Digpa Rasta री, ये सब चीज़ें इसके आसपास में ही मौजूद हैं। देखो लद्दाख के अंदर लेह हो गया, लेह के अंदर हैनले हो गया और हैनले के अंदर पर्टिकुलरली डिगपा रास्ता री नाम की जगह यहाँ पर हो गई। वो वहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट जो टोपोग्राफी मिल जाती है, वहाँ पर अपनी एक चोटियाँ जो हैं वो मौजूद हैं, पीक्स हैं, उसके चारों तरफ प्लेन जो है वो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। और जो प्लेन है इसके चारों तरफ काफ़ी सारी ऑब्जर्वेटरीज और रखी हुई हैं, काफ़ी सारे टेलीस्कोप्स और रखे हुए हैं। क्यों? क्योंकि ये समुद्र तल की ऊंचाई से 4500 प्लस की हाइट पर मौजूद है और 4500 प्लस की हाइट पर क्लाइमेटिक कंडीशंस बेहतर होती हैं। साइंटिस्ट के लिए नहीं, लेकिन आप देखो कि टेलीस्कोप वगैरह की वर्किंग अच्छी होती है, क्लाउड वगैरह का जो सिस्टम है या फिर एटमॉस्फेरिक कंडीशंस हैं वो अच्छी होती हैं। तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर याद रखनी है। ओके, इसके अलावा अगर हम देखें तो after examining several, several year of data, कुछ डाटा यहाँ पर उन्होंने एग्जामिन किया और इन्होंने एक 2 मीटर का aperture that is called Himalayan Chandra telescope यहाँ पर लगाया और ये जो है वो आपका आई ओ हेनले के अंदर 2000 में फिट यहाँ पर किया गया और इसके बाद इसकी यूनिकनेस यहाँ पर बढ़ गई। इंफ्रारेड वेवलेंथ में भी ये जो है वो अब मॉनिटरिंग कर सकता है। तो ये चीज़ें थोड़ी सी याद रखो। अब जम्मू एंड कश्मीर की बात हुई तो हेनले के बारे में बात कर ली, हालांकि ये न्यूज़ के अंदर तो कभी नहीं आया। ओके, आ, हाल ही के समय में, आ, हाल ही में देखें तो न्यूज़ के अंदर काफ़ी और चीज़ें आई, लाइक जेम्स वेब टेलीस्कोप है, ओके, और लाइक आपका स्क्वायर किलोमीटर एरे है, ओके, ये सब चीज़ें बड़ी बड़ी न्यूज़ में आ रही हैं, बट ठीक है, ये चीज़ भी आपको याद रखनी है। इसके अलावा बात करते हैं कश्मीर की पोइट्री और मिस्टिसिज्म के बारे में। ये UPSC के लिए आपको नहीं पढ़ना, ये जो Jammu and Kashmir civil service के छात्र हैं वो खुद पढ़ लेंगे, और अगर किसी UPSC के छात्र को इसको पढ़ना है तो वो इसकी PDF डाउनलोड करके इसको कवर कर सकते हैं। ओके, ये चीज़ आपको मिलेगी। और कविताएं कहानियाँ दी गई हैं। और इसके बाद डोगरी लिटरेचर के बारे में दिया गया है। डोगरी की अगर हम बात करें तो डोगरी लिटरेचर के बारे में ये बेसिकली 2 पेज का आर्टिकल है। और वैसे तो मैं चाहता था कि इस चीज़ को आप ही यहाँ पर पढ़ो, बट डोगरी जो है वो आपकी अगर हम बात करें तो जो जो डोगराज हैं उनकी मदर टंग के रूप में यहाँ पर जानी जाती है। डोगरी नाइन थर्टीन सेवनटीन में ये जो है वो यहाँ पर खोजी गई और बेसिकली अमीर खुसरो जो हैं वो उनके द्वारा इसको एज इंडियन लैंग्वेज यहाँ पर इन्यूमरेट किया गया। इन दिस लिस्ट डूगर भाषा जो है वो यहाँ पर मेंशन की जाती है, जो कि दिल्ली और उसके आसपास यहाँ पर बोली जाती है। If we cast a look at the Dogri literature then like all other works of literature it can be divided into two categories. One is the folk literature and the written literature. तो इसको दो भागों में बांटा जा सकता है, एक है आपका फोक लिटरेचर, एक है रिटन लिटरेचर। तो फोक लिटरेचर में आप बेसिकली सॉन्ग्स आ जाएंगे, इडियम्स, प्रोवर्ब्स, ओके, बैलेड आ जाएगा, ये सब लिखी हुई चीज़ें नहीं होती, परफॉर्म की जाती हैं। दूसरी तरफ रिटन आ जाएगा जो कि लिटरेचर लिटरेचर बेसिकली लिखा हुआ यहाँ पर आपको मिल जाएगा, like in the form of books, okay, ये सब। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर मिलेंगी। इसके अलावा इस आर्टिकल को आप खुद से कवर यहाँ पर करोगे और इसको यहाँ पर पढ़ना पड़ेगा आपको PDF से, ठीक है। UPSC के छात्र इग्नोर भी कर सकते हैं, इतना सफिशिएंट है कि कहाँ से है और या फिर क्या है, ओके। बाकी जो आप देखो तो जम्मू एंड कश्मीर के छात्र जो है उनको तो ये कवर करना ही करना है, ओके। बाकी इसमें सब ये चीज़ें मिल जाएंगी और इसको जानने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी UPSC के लिए। और डोगरी लिटरेचर के बारे में जस्ट जो एबव थिंग्स यहाँ पर दी गई थी वो सफिशिएंट है, तो ये चीज़ें आपको इतनी ही यहाँ पर कवर करनी है। इसके अलावा अगर हम आगे बात करें तो आगे आपको यहाँ पर मिलेगा बुक्स के बारे में दिया गया है और इस तरीके से मैगज़ीन जो है वो कंप्लीट होती है। मैगज़ीन काफ़ी बड़ी दे दी गई थी और स्पेशली जम्मू एंड कश्मीर के ऊपर थी, तो मैंने कई बार बताया कि किसको पढ़नी है, किसको क्या चीज़ें नहीं पढ़नी है, तो उसी चीज़ को देखते हुए आप मैगज़ीन को कवर करेंगे। चलिए वीडियो को एंड करते हैं और ख़ुद से भी आपके पास काफ़ी काम हो गया। ये सब इधर उधर की चीज़ें होती हैं, इनको पढ़ाने का मन भी नहीं करता क्योंकि UPSC में इनका इंपॉर्टेंस बहुत ही कम होता है, ओके। बहुत ही कम इंपॉर्टेंस की चीज़ें आपको पढ़नी नहीं चाहिए, लेकिन मेरा काम है वीडियो बनाने का, तो मैं उस वीडियो को कंप्लीट करता हूँ, ओके। और कंप्लीट करने का मतलब ये नहीं होता कि कुछ भी पढ़ा दिया जाए, जो चीज़ें छोड़ने की थी वो चीज़ें छोड़ भी दी गई हैं। इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं, फिर बेफालतू टाइम बर्बाद करने से कोई फ़ायदा नहीं। Thanks for watching, take care.